Hello everybody, welcome to Step Up Academy. My name is Neha Sachdev and I am your English educator at Step Up Academy. So आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही ह्यूमरस टाइटल जिसका नाम है Tiger King और जो लिया है आपकी सप्लीमेंट्री रीडर बुक Vistas के चैप्टर नंबर टू से। So title is the Tiger King. Yes of course tiger is the king of jungle. अब ये स्टोरी एग्जैक्टली क्या है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, पूरी चैप्टर को समराइज्ड वे में आज हम समझेंगे और इसके बाद हम जितने भी क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं आपकी एनसीईआरटी बुक में उनको आज हम कंप्लीट एक्सप्लेन करेंगे। So let's start with the video. सबसे पहले हम समझते हैं इस चैप्टर के बारे में, एक बहुत ही ब्रीफ इंट्रोडक्शन देती हूँ so that you get to know about the chapter कि आज हम पढ़ने क्या वाले हैं। So as the title is very justified, the Tiger King, तो चैप्टर क्या है? चैप्टर एक किंग के बारे में है और उनको टाइटल क्यों मिला Tiger King का? Because ये स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होती है जब एक किंग के घर एक बच्चा बॉर्न होता है, तो बॉर्न जब होता है उसके दस दिन के बाद वो पंडितों को बुलाते हैं, एस्ट्रोलॉजर्स को बुलाते हैं उनका हाथ देखने के लिए और उनके फ्यूचर के बारे में बताने के लिए। तो एक जो उनमें से चीफ एस्ट्रोलॉजर थे वो उस बच्चे को देख के बताते हैं कि वो जब पैदा हुआ था, when he was born, तो वो जो स्टार्स थे उस टाइम के, that he was born in the bull time. तो बुल किसका सिंबल है? अगर हम जोडियाक साइंस को देखें तो बुल जो है वो टॉरस साइन वाला होता है, he is a Taurus sign. और बुल का एनिमी कौन है? टाइगर, because bull tiger को हंट करते हैं। तो यहाँ से रिलेट करके उन्होंने बताया कि ये जो प्रिंस है छोटा, ये जो छोटा किंग है, he should be very much aware of the tiger because इनकी डेथ फॉर श्योर है और वो किससे होगी? वो टाइगर से होगी। अब इस बीच में जब उनने बोला कि इसकी डेथ होगी तो छोटा सा जो बच्चा, समथिंग मिरेकल हैपन, मिरेकल ये हुआ कि उस दस दिन के बच्चे ने ये पूछा कि that is for sure कि वो तो सबकी ही होनी है, but you tell me how, मेरी कैसे होगी। तो पहला सरप्राइज तो ये सबको लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक दस दिन का बच्चा इतने सेंसिबल तरीके से क्वेश्चन पूछे कि लाइक टेल मी कि मेरी डेथ होगी कैसे और मेरे को क्या करना है उसमें। तो जब ये चीज़ पूछी तो यहाँ से हमें समझ में आ रहा है इज that possible कि दस दस दिन का बच्चा इतने अच्छे सेंसिबल तरीके से बोल सकता है। तो यहाँ पे चैप्टर जो लिखी गई है it is majorly इसमें किसका यूज़ किया गया है? ह्यूमर का यूज़ किया गया है। ह्यूमर भी किस सेंस में, irony बता रहे हैं यहाँ पर। तो हम बोलते हैं ना irony क्या होता है? irony का मतलब होता है जो चीजें लाइक like, होती कुछ और है, मतलब उनको हम सरकास्टिक वे में बोलते हैं, लाइक होना कुछ और चाहिए बट होता कुछ और है। जैसे हम किसी छोटे हाइट वाले इंसान को बोले वायर उसकी हाइट कितनी लंबी है, वायर तुम्हारी हाइट तो बहुत लंबी है, तो ये irony होता है। और दूसरा यहाँ पे किसका यूज किया गया है, सटायर का यूज किया गया है। तो सटायर क्या होता है, जब हम ह्यूमर क्रिएट करने के लिए किसी को सरकास्टिक तरीके से फन बनाते हैं तो उसको हम सटायर बोल रहे हैं। तो यहाँ इस चैप्टर में इन दोनों चीजों का यूज करके चैप्टर को पूरा लिखा गया। और आप जब पढ़ोगे आपको भी कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे पंचेस मिलेंगे जहाँ पे ह्यूमरस टच का यूज किया गया है। और लेट्स कंटिन्यू कि जब आ, वो छोटे किंग ने पूछा, किंग ने पूछा एस्ट्रोलॉजर से कि आप बताइए, सो ही सेड कि ऐसा ऐसा एक्सप्लेनेशन दिया because you are born in this, आप इस स्टार्स में हुए हो, आप जिस टाइम पे पैदा हो आपके साथ ऐसा ऐसा है, you need to be aware of that. तो वो कहते हैं उसके लिए क्या करना पड़ेगा, व्हाट I will do कि आ, फिर उस समय बोलते हैं वो टेन डेज का बेबी बोलता है कि be aware of tiger now be aware of me, कि अब मैं आ गया हूँ, मुझसे सावधान रहो कि अब मैं तुमको सबको मार देना। सो ही थॉट कि बेस्ट वे इज दैट कि मैं सब टाइगर्स को ही अगर किल कर दूंगा तो फिर कोई बचेगा ही नहीं, और कोई बचेगा ही नहीं तो मुझे कोई थ्रेट ही नहीं होगा। और इस दिन से उन्होंने डिसाइड करा, जब अंटिल वो ट्वेंटी ईयर्स के हो जाते हैं तब वो अपना रिवेंज स्टार्ट करते हैं और एक एक करके सारे टाइगर्स को किल करना शुरू करते हैं। सक्सेसफुली जिस जगह पर वो रहते हैं वहाँ के सेवेंटी टाइगर्स को सक्सेसफुली किल कर देते हैं। इसके बाद वहाँ पे एक भी टाइगर नहीं बचता। और फिर कुछ सटायरिक वे में यहाँ पे कुछ कुछ कॉमेंट्स दिए जो हम अभी पढ़ेंगे। और इसके बाद वो थर्टी टाइगर्स और ढूंढते हैं, बट वो जिस जगह पे रहते हैं वहाँ के सारे टाइगर्स खत्म हो गए थे बिकॉज सक्सेसफुली किंग ने सारे किल कर दिए थे। अब वो यहाँ पे एक प्लान करते हैं, वहाँ पे जो दीवान होते हैं उनके जो लाइक सबॉर्डिनेट बोल सकते हो, उनके जो सबॉर्डिनेट होते हैं वो उनको ऑर्डर देते हैं कि आप जाइए और I want to get marry. अब क्यों शादी करनी है और कहाँ शादी करनी है, तो why I want to marry, because मैं चाहता हूँ कि जो मेरा थर्टी टाइगर्स का जो अभी ऑब्जेक्टिव, जो गोल बचा हुआ है, मैं उसको भी कंप्लीट करना चाहता हूँ। अब अपने यहाँ पे तो सारे कंप्लीट हो गए, अब मैं कहाँ कंप्लीट करूँ, तो मैं एक ऐसी जगह की लड़की से शादी करना चाहता हूँ जहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ टाइगर्स फाउंड होते हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइगर मिलते हैं। इससे क्या होगा, वो जब भी उनके अपने इन लॉस फैमिली में विजिट करेंगे तो वहाँ पे चार पांच टाइगर्स को किल कर देंगे तो उनका मिशन कंप्लीट हो जाएगा। और लिटरली हुआ भी यही, जो उनके सबॉर्डिनेट थे उन्होंने जैसे उनको ऑर्डर दिया, उन्होंने ऑर्डर को अपनी कमांड को वैसे ही फुलफिल करा और उनके लिए एक राइट मैच ढूंढते हैं और जब भी वहां पे विजिट करते हैं फोर फाइव टाइगर्स को किल कर दे। इस तरीके से सक्सेसफुली किंग ने 99 टाइगर्स को किल कर दिया। अब बचा क्या था, अब बचा था लास्ट वन टाइगर। तो जो वन टाइगर था और एस्ट्रोलॉजर्स ने जब वो फोरकास्ट कर रहे थे, फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे थे, तब उन्होंने बोला था you have to be very much aware with the hundred tiger, because जो वन जीरो जीरो सौवा टाइगर होगा वो आपके लिए मेजर थ्रेट क्रिएट करने वाला है। सो, uh, बहुत कोशिश के बाद फाइनली उनको हंड्रेड टाइगर मिलता है, उसको भी वो किल करने की कोशिश करते हैं। बट जब वो किल कर रहे थे अपनी गन से, तो गन की जो बुलेट होती है, बुलेट शॉट, वो कान के बिल्कुल पास से, बिल्कुल हेयर लाइन डिफरेंस से पास होता हुआ चला जाता है और जिसकी वजह से टाइगर थोड़ा शॉक में आ जाता है और वहीं पर फेंट हो जाता है। बट टाइगर की डेथ नहीं होती, वो अलाइव रहता है। सो, इस तरीके से like king was very clear कि मेरा पूरा मिशन कंप्लीट हो गया, मेरा टारगेट कंप्लीट हो गया, I have finally reached my goal of killing hundred tigers successfully. अब मुझे कोई डिफीट नहीं कर सकता और जो मेरा uh, जो फ्यूचर था जहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड टाइगर से मुझे थ्रेट है वो भी खत्म हो गया। अब now I am the successful king, I am the victorious king, ऐसी ऐसी चीज़ें वो अपने आप में, बट हू नोज कि वो एग्जैक्टली जो हंड्रेड टाइगर था उसकी डेथ नहीं हुई है। तो इसके बाद जो उनका बेटा होता है, लाइक किंग का अब जो बेटा होता है, उसका थर्ड बर्थडे सेलिब्रेट करना होता है कुछ दिनों के बाद। तो वो ये बात को पूरा माइंड से क्लियर हो जाता है बिकॉज उनको पता है कि मेरा गोल कंप्लीट हो गया, हंड्रेड टाइगर्स किल कर दिया, अब मुझे किसी चीज से कोई खतरा नहीं है। अब जब अपने बेबी का, अपने थ्री इयर्स के सन का जब बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं तो सोचते हैं कि मैं इसको गिफ्ट क्या दूं, और उसके गिफ्ट में जब वो बहुत घूमते उनको कुछ समझ नहीं आता, फाइनली वो गिफ्ट में क्या लाते हैं, एक टाइगर टॉय लाते हैं, एक इनएनिमेट सा टाइगर, एक वो टाइगर जिसमें फ्लैश और ब्लड नहीं है, बट अल्टीमेटली वही वो हंड्रेड टाइगर होता है जिसकी वजह से किंग की डेथ होती है। सो, यहाँ पे जो भविष्यवाणी, जो फ्यूचर प्रिडिक्ट करा था एस्ट्रोलॉजर्स ने, वो उनकी बात सच हुई और किंग की डेथ हो जाती है। So this is all about this story Tiger King. अब हम इसको पढ़ते हैं जल्दी से और क्या-क्या सटायरिक वे में चीजों को बोला गया है, क्या-क्या irony यूज करी, उन सारी चीजों को हम समझते हैं और इस चैप्टर को एंजॉय करते हैं हंसते हंसते। So come students, let's start reading with the theme of the chapter. अब थीम क्या होता है? So theme is something like जिस फ्लो में चैप्टर चल रही है, सारी चीजें उस चीज के आसपास अरेंज्ड हैं। So that is the theme. Now सबसे पहला क्या थीम बताई है? It suggest that death is certain, कि फॉर श्योर लाइफ में जो चीज फिक्स है, जो क्लियर है, दैट इज डेथ। इसको कोई चेंज नहीं कर सकता। कोई राजा महाराजा भी हो तो उसकी भी डेथ होनी सर्टेन है, फिक्स्ड है। This is that part of life which never changes. So it suggest that death is certain and no one can escape death. और कोई भी इस संसार में ऐसा पैदा नहीं हुआ, अगर वो क्रिएचर है, उसमें लाइफ है, तो दैट इज फॉर श्योर कि उसकी डेथ, उसका एंड तो होगा ही होगा। Nobody can stop from this. The author conveys that destiny is all powerful and inevitable. अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, Author conveys that, author ये कन्वे कर रहे हैं, बताना चाह रहे हैं कि जो डेस्टिनी है, जो लिखा है, लाइक हम बोलते हैं this is destined to happen, ये तो लिखा ही था, ये तो होना ही था। तो ऐसे ही ऑथर भी यहाँ पे कन्वे करें कि जो डेस्टिनी है, जो हमारी किस्मत में लिखा है, इज ऑल पावरफुल, वो सबसे बड़ी चीज़ है, and that is inevitable part of life, कि जो लिखा है हमारी किस्मत में, जो होना है, हम लाख कोशिशें कर लें, हमारी जो किस्मत में लिखा है हम उसको नहीं रोक सकते। So right time and right destiny waits for none, कि जो एग्जैक्ट समय जब वो चीज़ को होना है वो होके ही रहेगी, चाहे आप कितने भी एफर्ट्स क्यों ना कर लें। Now no one can change his destiny. The author also suggests that men in power are quite ruthless towards wildlife. अब यहाँ पे और क्या हाईलाइट करा है कि आप खुद समझिए कि एक इंसान चाहे वो किंग क्यों ना हो, वो किंग ने अपने, अ, सेफ साइड के लिए, अपने भले के लिए, जस्ट एक किसी ने फ्यूचर प्रिडिक्ट करा था, उस चीज से बचने के लिए उसने हंड्रेड टाइगर्स को किल कर दिया। So how cruel they are, how wicked they are, how careless they are towards our flora and fauna. तो ये कितना नेगेटिव मैसेज कन्वे कर रहा है about the powerful people, about the rulers और about the kings. So no one can change his destiny. The author also suggests that men in power are quite ruthless. वो बहुत रूड होते हैं, वो बिल्कुल केयरफुल नहीं होते हैं, वो बिल्कुल उनके हाथ में, उनके दिल में बिल्कुल वो लोग लाइक काइंड हार्टेड पीपल नहीं होते हैं टुवर्ड्स वाइल्ड लाइफ। ये वाइल्ड लाइफ क्यों बोला है? बिकॉज वो टाइगर्स को बेमतलब पे हंड्रेड टाइगर्स उनने किल कर दी। लाइक मतलब क्या था? अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सिक्योरिटी के लिए, वो भी कि आपकी, अ, डेथ किसी टाइगर से होगी और उसके लिए आपने सारे टाइगर्स को ही हंट कर दिया और एक्सटिंक्शन पे आ गए, टाइगर खत्म हो गए थे, हमें पता चला एग्जैक्टली जहाँ पर ये किंग रहते थे। तो ये क्या मैसेज कन्वे कर रहे हो? फिर भी डेथ तो वही हुई जो डेस्टिन था, जो होना ही है, जिस समय होना है वो तो होके ही रहा, किसने उसको रोक पाया? नाउ इनफैक्ट सिचुएशन हमें ऐसा कुछ बताती कि डिस्पाइट कि वो उन चीज़ के इतना अगेंस्ट जा रहे थे, वो जंगलों में जाते थे, इतने इतने दिन रुके थे फाइनल टाइगर को ढूँढने के लिए, जो हंड्रेड टाइगर था, इतना वेट करा और उन्होंने, अ, ओथ ली थी कि जब तक मुझे टाइगर मैं हंट नहीं करूँगा, लास्ट वाला मैं इस, अ, फॉरेस्ट से नहीं जाऊँगा। तो उन्होंने इतना डेस्परेशन थी कि मैं किल करूँगा, और जब उनकी डेथ होनी थी तो वो खुद टाइगर को घर पे लेके आए कि आओ मुझे मारो। So this is what destiny is. Now और क्या बता रहे हैं यहाँ पे, they kill innocent animals no one, uh, uh, on one pretext और द अदर। अब वो इनोसेंट एनिमल्स को किल कर देते हैं किस वजह से, ऑन वन प्रीटेक्स्ट और द अदर, किसी एक ना दूसरे बहाने से या किसी एक कारण से किसी दूसरे कारण से, वो are just cause of their own benefit, cause of their life, they even kill 100 deaths. वो कुछ भी कर सकते हैं, like nothing is fair for them.
अब क्या बोला है, in this story the tiger king the Maharaja kills the tigers because he has been told by the astrologer that his death will come from a tiger, so he kills them to evade death. अब ऐसा क्यों करते हैं? डेथ से बचने के लिए। बट क्या बच सकता है कोई इंसान? That is inevitable part of life, that is destiny, that is for sure कि डेथ तो होनी ही होनी है। So what was the purpose of killing 100 tigers? But फिर भी उन्होंने किया with the hope like he is a powerful, is the king, ये बताने के लिए। Let's read further. Now अब हम देखते हैं चैप्टर का बहुत ही ब्रीफ इंट्रोडक्शन और इसके बाद हम समरी को स्टार्ट करेंगे। So what exactly is the introduction of the chapter? The story the Tiger King is a satire on the pride and stubbornness of those in power. तो ये जो मेन फर्स्ट लाइन है, this is very important to be understood. So this is the main gist of the chapter कि स्टोरी है ये जो Tiger King, ये एक सटायर है, ये एक कमेंट है, ये एक सरकाजम है किस पे? On the pride and stubbornness, कि ये जो उनको घमंड होता है, कहते हैं ना excess of everything is dangerous, तो अपने ऊपर ओवर प्राउड होना वो कभी भी अच्छी चीज़ नहीं होती। और ये स्पेसिफिकली किस क्लास को यहाँ पर बता रहे हैं? जो रिच क्लास है, जो रूरल, रूरल क्लास है, जो रूलर क्लास है, जो किंग क्लास है, उनको यहाँ पे रेफर कर रहे हैं। So it is a satire, उनको कमेंट कर रहे हैं, सटायर कर रहे हैं उनके ऊपर on the pride and stubbornness of those in power. जो उनको प्राउड होता है अपने पैसों के ऊपर, अपनी पावर के ऊपर, अपने, अ, you know, अ, कह सकते हो अपनी फैमिली के ऊपर, अपनी बिलोंगिंग के ऊपर, तो इन सब चीज़ों का जो प्राइड होता है और जो इनकी स्टबर्ननेस होती है, स्टबर्न बोलते हैं ना, बहुत जिद्दी, उनकी जो जिद होती है उसके ऊपर ये कमेंट किया गया है किन लोगों पे, जो पावरफुल होते हैं, जो ताकतवर होते हैं, जिनके हाथ में सारी पावर्स होती हैं। That is Kings को यहाँ पे स्पेसिफिकली, रूलर्स को यहाँ पे स्पेसिफिकली हाईलाइट किया गया। The writer takes us to the days of autocratic and eccentric kings. अब ये किस टाइम की बात कर रहे हैं? तो पुराना टाइम की, जब ऑटोक्रेटिक रूल हुआ करता था। So the writer takes us to the days of autocratic and eccentric kings. जब पुराने समय की बात हो रही है, जब ब्रिटिश रूल हुआ करता था, तब ऑटोनॉमी होती थी, ऑटोक्रेटिक रूल हुआ करता था कि जैसे एक किंग है, फिर अगर किंग की डेथ हो गई तो जो उनके बाद जो उनका इमीडिएट सन है वो रूल करेगा। और अगर ऐसा ये भी बिलीव था कि अगर वो बच्चा छोटा है अभी उसको सीट नहीं मिल सकती, अगर किंग की प्लेस नहीं मिल सकती, तो जब तक वो 20 इयर्स की एज का या 18 इयर्स मैच्योर नहीं होता तब तक ब्रिटिश लोग उनके, अ, अ, किंगडम की टेक केयर करेंगे और वो उसको रूल करेंगे। And immediately on attaining 18 years of age फिर वो जो किंग का जो एयर है वो उसको कंटिन्यू करेगा। तो ऐसा ऑटोक्रेटिक और एसेंट्रिक जब किंग्स हुआ करते थे उस टाइप का ये एग्जाम्पल दे रहे हैं Tiger King में। Now these kings lived under the thumb rule of British. अब ये जो किंग है किसके रूल के अंडर रहते थे? थंब रूल ऑफ ब्रिटिश। जैसा ब्रिटिशर्स बोले उनकी आज्ञा का पालन करते थे। लाइक like, वो बिल्कुल ब्लाइंड ट्रस्ट वाली बात है, ये ऐसा वाला रूल चलता था उस समय। हेंस दे फियर देम, और इसीलिए ये उनसे डर के भी रहते थे बिकॉज इनको उनको ओबे करना होता था। Most of the time the rulers were not interested in serving the people and working for the welfare of the public. अब यहाँ पे क्या बोले, ज़्यादातर समय में क्या हो, जितने भी रूलर्स होते थे they were not interested in serving the people. उनको लोगों को सर्व करने में उनको कोई इंटरेस्ट ही नहीं था, उनको कोई अच्छा नहीं लगता था कि मैं किसी की मदद करूँ, किसी की प्रॉब्लम को सुनूँ, उसको सॉल्व करूँ, क्या आ, मेरे जो डोमिनेशन में जितने भी लोग हैं या हमारे किंगडम में जितने भी लोग हैं, लाइक किंग के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं वो उनसे खुश हैं, उनका किंगडम अच्छा चल रहा है, पैलेस में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जिस एरिया को वो रूल कर रहे हैं उस एरिया में किसी चीज़ की कोई प्रॉब्लम है, क्या क्या हर्डल्स आते हैं लोगों को डे टू डे लाइफ में, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं था इन चीज़ लोगों को सर्व करने में ही कोई इंटरेस्ट नहीं था। They were like so called rule rulers और the kings of that place. So they were not interested in serving the people and working for the welfare of the public. और उनको उनकी भलाई के लिए काम करने में कोई भी इंटरेस्ट या दिलचस्पी नहीं थी। Instead they spend their time in foolish pursuits. और इसके बजाय वो क्या करते थे, लाइक एक किंग की ड्यूटी होती है, एक रूलर की ड्यूटी होती है कि किंग अपने सब्जेक्ट्स की टेक केयर करे, उनके किंगडम में क्या चीज़ें चल रही हैं, उनके इंटायर एरिया, जो उनका एरिया था, पूरा विलेज था, जो भी प्लेस थी, वहाँ पर लोगों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है, उनको किसी हेल्प की रिक्वायरमेंट तो नहीं है, तो इन सारी चीज़ प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करे और उनकी केयर करे। बट इन चीज़ों में तो उनको कोई इंटरेस्ट नहीं था। रादर क्या करते थे, उनका जो भी टाइम था अपनी फुलिश सी चीज़ों को अटेन करने में लग जाते। जैसे एक फुलिश एग्जाम्पल क्या देखा, किसी ने भविष्यवाणी करी कि आपके साथ ऐसा ऐसा होगा, तो ऐसी भविष्यवाणी, मतलब ये जो भविष्यवाणी थी ये ट्रू ना हो पाई, इसकी वजह से सारे टाइगर्स को ही किल कर दिया। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि और क्या करते हैं, rather instead they spend their time in foolish pursuits. They flouted all laws and bent them to suit their selfish interest. और इसके लिए क्या करते थे, कोई रूल हो, कोई ऑर्डर हो, वो उन सबको भी बेंड कर दे अपने हिसाब से, वो तोड़ मोड़ देते थे, क्योंकि उनको जो चीज करनी है उनके करने के रास्ते में जितने भी लॉ ऑर्डर रूल्स आएंगे वो सबको ब्रेक कर देंगे या टर्न एंड ट्विस्ट कर देंगे जस्ट फॉर सेल्फिश पर्पस। तो एक कितना नेगेटिव वे में किंग्स के बारे में यहाँ पे हमें बताया गया है, इससे हमें समझ में आ रहा है।
They flouted all laws and bent them to suit their selfish interest. अपने भले के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, इट इज उन सबको, उनको सब कुछ माफ रहता है, ऐसा वाला कुछ हमें समझ में आ रहा है यहाँ से। Now the Maharaja of Pratibandhapuram tried to believe what was written in his fate. अब हम जिनकी बात कर रहे थे, जो 10 दिन के बच्चे की बात कर रहे थे, जो किंग बनने वाला था प्रतिबंधपुरम का, वो यही किंग है जिनके बारे में भविष्यवाणी हुई थी, जिनकी हम बात कर रहे थे। Now, he tried to believe what was written in his fate. उन्होंने क्या कहा? He tried to believe what was written, जो उनके फेट में लिखा था, जो उनकी किस्मत में लिखा था, what was destined to happen with him, वो उसको कहीं ना कहीं पलटना चाहते थे, उसको डिसअप्रूव करने के लिए ये सारी चीजें कर रहे थे। The chief astrologer had predicted that the cause of his death would be a tiger. और उनको क्या प्रिडिक्ट किया था, जो एक चीफ, जो सबसे बड़े मुखिया जो होते हैं ना, हेड होते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है एस्ट्रोलॉजी का, तो उनके वो जो चीफ एस्ट्रोलॉजर थे उन्होंने ये प्रिडिक्ट करा। प्रिडिक्ट करने का मतलब क्या होता है? फ्यूचर के बारे में फोरकास्ट करना, भविष्य के बारे में कुछ बताना। तो उन्होंने क्या प्रिडिक्ट करा था? That the cause of his death, his कौन है यहाँ पे? ये जो किंग ऑफ प्रतिबंधपुरम है, जिनका नाम है किंग जुंग जुंग, ये उनकी बात हो रही है। तो उन्होंने, अ, ब-, क्या प्रिडिक्ट करा कि इनकी जो डेथ है that would be a tiger. The king tried his best to believe the prediction. और किंग ने अपनी बेस्ट एफर्ट्स करी कि कुछ भी हो जाए, कैसे भी हो जाए, मेरे को ये जो अप, मेरे लिए जो ये प्रिडिक्ट किया गया है, मेरे लिए जो फ्यूचर के बारे में बोला गया है, मैं उसको पलट के ही रहूँगा, मैं उसको डिफीट करके ही रहूँगा। His campaign of tiger hunting was very successful. और उनका जो कैंपेन था, उनका जो मिशन था, जो ये गोल था, ये जो ऑब्जेक्टिव था, वो बहुत सक्सेसफुली अकम्प्लिश हुआ। कहने का मतलब उनका जो टारगेट था 100 टाइगर्स को किल करने का, वो उन्होंने सक्सेसफुली कंप्लीट करा। All his strategies and wise plans worked till he killed 99 tigers. और ये सारी उनकी जो स्ट्रैटेजीज थी, उनके जितने भी सारे प्लान्स थे कि मैं ऐसे यहाँ पे इतने किल करूँगा, फिर यहाँ से इतने करूँगा, इस दिन इतना करूँगा, इस दिन इतना, तो पूरा जो उनकी स्ट्रैटेजीज उनने बनाई थी कि कैसे किल करना है, कहाँ किल करना है, और जो भी उनके प्लान्स थे, दे वर्कड, वो बहुत अच्छे सक्सेसफुली काम करते रहे। कब तक? टिल ही किल्ड 99 टाइगर्स। जब तक उन्होंने निन्यानवे, 99 टाइगर्स तक तो उनकी सारी अप्रोच, सारी स्ट्रैटेजीज, सारे प्लान्स इन लाइन में चलते रहे। बट बात कहाँ पर आके रुकी थी? जब हंड्रेड टाइगर को किल करना था। So but the hundred tiger eluded him till his death. और ये जो 100 टाइगर है ये उनको इल्यूड करता रहा, ये इनको बस घुमाता रहा इधर से उधर जब तक उनकी डेथ नहीं हुई। Now The irony of fate brings quite an unexpected end of the Maharaja. अब irony क्या है, लाइक इसको ऐसा बोल सकते हैं बिटर ट्रूथ या contrasting to truth. So the irony of fate, अब फेट क्या था, उनकी डेस्टिनी क्या थी कि tie you have to be aware of the, you need to be beware of tigers because आपका जो डेथ का रीजन बनेगा वो एक टाइगर ही होगा, टाइगर ही आपको किल करेगा जिसकी वजह से आपकी डेथ होगी। तो जो आइनी है, जो इसका रिवर्स जो हुआ, the irony of fate brings quite an unexpected end of the Maharaja. अब ये अनएक्सपेक्टेड एंड हुआ महाराजा का कि वो सोच रहे थे कि मैंने सारे टाइगर्स को सक्सेसफुली किल कर दिया हूँ, कर दिया है और अब मेरे को कोई टाइगर से खतरा नहीं है, और जो मेरा प्रिडिक्शन, जो एस्ट्रोलॉजर का प्रिडिक्शन था मेरे बारे में, वो भी मैंने चेंज कर दिया, उसको भी मैंने फॉल्स प्रूफ कर दिया है। The hero who killed 99 tigers, अब ये हीरो किसको बोला गया है, तो हीरो इज किंग को ही बोला गया है। The hero who killed 99 tigers couldn't kill the only one that was left. जो सिर्फ एकमात्र बचा हुआ था वो उसको ही किल नहीं कर पाए। सक्सेसफुली 99 टाइगर्स को बहुत अच्छे स्ट्रैटेजिकल तरीके से प्लान्ड वे में किल करते गए एक के बाद एक, और जो लास्ट जो हंड्रेड टाइगर था अनफॉर्चुनेटली उसको किल नहीं कर पाए और वो कंफ्यूज, उनको पता भी नहीं चला कि वो किल हुआ है कि नहीं हुआ। ये सबसे बड़ा आयरनी पार्ट था। Now the last tiger he thought to be dead survived. अब उनको जो लगा जो मेरा हंड्रेड टाइगर था जिसको मैंने सक्सेसफुली मार दिया है अपनी गन के बुलेट शॉट से, वो बच गया बिकॉज जो बुलेट थी वो उनको, वो टाइगर को हिट ना करते हुए बिल्कुल पास से चली गई थी, जिसकी वजह से टाइगर फेंट हो गया, लेकिन वो मरा नहीं था। वो टेम्परेरी गन की आवाज़, बुलेट शॉट की आवाज़ से बेहोश हो गया था और वो फिर उठ के बैठ जाता है। So the king's bullet had missed its mark. जो किंग की बुलेट थी वो थोड़ा सा मिस कर गई, थोड़ा सा चूक गई टाइगर को मारने से, और जिसकी वजह से टाइगर की डेथ नहीं हुई। Ironically, the hundredth tiger which caused his death was not a ferocious beast of blood and flesh. और ironically ये irony ये है, bitter truth ये है कि रियलिटी में क्या हुआ, ये हुआ, बट उल्टा क्या हो गया, उल्टा ये हो गया सरप्राइजिंगली कि वो जो हंड्रेड टाइगर था जिससे, अ, सारे एस्ट्रोलॉजर्स ने, चीफ एस्ट्रोलॉजर ने भी ये बोला था that you have to be aware of the hundred tiger specifically, क्योंकि आपको बहुत प्रॉब्लम होगी जब आप उसको किल करने जाओगे, बहुत सारे चैलेंजेस होंगे, बट डिस्पाइट कि वाज वेरी, uh, क्लियर कि मेरे, uh, सारे हंड्रेड टाइगर्स को मैंने बहुत सक्सेसफुली किल कर दिया है। Irony is that The hundredth tiger which caused his death was not a ferocious beast. वो कोई, अ, खूनखार जानवर नहीं था, वो डरावना खूनखार, अ, बहुत ही इस टाइप का जानवर नहीं था। ऑफ ब्लड एंड फ्लेश, जिसमें ब्लड हो या जिसमें फ्लेश हो। तो यहाँ पे ये जो है ये क्या बता रहा है, ferocious beast of blood and flesh, ये बताना चाहता है कि वो लाइफलेस टाइगर था। लाइफलेस एग्जैक्टली कौन था, वो टॉय था, और टॉय की शेप में क्या था, वो टाइगर था ना। It was a wooden tiger, अब लकड़ी का बना हुआ टाइगर था और जिसको बनाया था अनस्किल्ड कारपेंटर ने। अब अनस्किल्ड कारपेंटर कौन होते हैं, जिनको कारपेंटर्स वो होते हैं जो, uh, who deals with, uh, wooden works, जो लकड़ी का काम करते हैं उनको कारपेंटर बोलते हैं। और अनस्किल्ड था, वो बहुत प्रोफिशिएंट नहीं था अपने काम में, उसके काम में फिनिशिंग नहीं थी बिकॉज वो इतना एक्सपर्ट नहीं था, तो जिसकी वजह से उसने बहुत फाइन शेप नहीं दी टाइगर को। टाइगर के जो एजेस थे वो रफ थे और वो रफ एजेस की वजह से वो जो, uh, वुडन के जो स्क्रैप्स निकल रहे थे फेदर लाइक, वो चले गए किसके, किंग के हैंड में, और राइट हैंड में उसको जब वो स्टक अंदर चले गए उसको निकालने की कोशिश करी बट वो अच्छे से नहीं निकले, जिसकी वजह से हॉस्पिटलाइज हुए, सर्जरी हुई, इन्फेक्शन पूरा उनके हाथ में पहुंच गया था और जिसकी वजह से फाइनली उनकी डेथ हो गई। So it was a wooden tiger. One of the slivers of wood pierced his right hand. Sliver का मतलब क्या, लकड़ी की जो स्क्रैप्स, वो जो पतले पतले लकड़ी के जो ऐसे, अ, छिलके जैसे बोल सकते हो कि लाइक लकड़ी की जो स्क्रैप होती है वो उनके उसमें घुस गई राइट हैंड में, पाम में। So one of the slivers of wood pierced, pierce मतलब अंदर चली गई his right hand and caused infection and suppurating sore, और बहुत ज्यादा उनको पेन होने लग गई। It ultimately lead to his death, और ultimately which led to his death. और इससे क्या हो गया, उनकी फाइनली उस किंग की डेथ हो गई। और जो डेस्टिनी में लिखा था, जो चीफ एस्ट्रोलॉजर ने प्रिडिक्ट करा था that your death is certain and that too by a tiger, वो बात उनकी जस्टिफाई हो गई। And hence we end with the chapter. अब हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर की समरी को। इस चैप्टर को प्रिसाइज वे में हम पढ़ते हैं और आगे प्रोसीड करते हैं। So <coughs> this story refers to the Maharaja जिनका नाम था सर जिलानी जंग बहादुर। ये हंग नहीं, it is Jang. Jilani Jang Bahadur of Pratibandhapuram. Astrologers predict his future when he was just 10 days old. Astrologers say that a tiger will kill him. On this, surprisingly, the 10-year-old prince said, Let tigers be aware. Uh, like ऐसा बोल, let tigers be aware. हम लोग जैसे, uh, घरों में किसी के घर में जाते हैं वहाँ पे लिखा होता है ना जब beware of dogs, कुत्तों से सावधान, तो ऐसा ही यहाँ पे 10 साल के बच्चे ने बोला Let tigers be aware. अब टाइगर्स आप सब सावधान हो जाओ बिकॉज अब मैं आ गया हूं तुम्हें मारने के लिए। The boy grows up just like any other royal child raised, such as a boy Uh, such as by drinking the milk of white cow, looked after by English nanny and watching English movies. अब यहाँ पे क्या बताया गया फर्स्ट वाली स्लाइड में कि स्टोरी रेफर करती है कि इसको जो किंग का पूरा नाम था सब टाइटल के साथ, दैट इज महाराजा सर जिलानी जंग बहादुर, जिनको जंग जंग बहादुर भी बोलते थे। और ये कहाँ पे रूल करते थे? प्रतिबंधपुरम में रूल करते थे, जो आप फोटो में देख सकते हो। एस्ट्रोलॉजर्स जब इनका बर्थ हुआ था उसके टेन डेज के बाद इनके फादर ने एस्ट्रोलॉजर्स को बुलाया और उनके भविष्य को प्रेडिक्ट करने के लिए कहा। सो वन ऑफ उनमें से एक जो चीफ एस्ट्रोलॉजर्स थे, ये कब हुआ था? जब वो सिर्फ दस दिन के थे। तो एस्ट्रोलॉजर्स बोलते हैं that a tiger will kill him. जब उनकी भविष्यवाणी करी या उनका फ्यूचर को प्रेडिक्ट करा तो एक चीफ एस्ट्रोलॉजर ने बोला कि इनकी डेथ किससे होगी? एक टाइगर से होगी। एक टाइगर इस किंग को किल करेगा करेगा। ऑन दिस, और इस पर सरप्राइजिंगली, और एक क्या आईनी होती है कि वो दस दिन का छोटा बच्चा बोलता है। On this surprisingly the ten day old prince said let tigers be aware. अब क्या ये बोल सकते हैं दस साल का बच्चा, वो भी इतनी सेंसिबल तरीके से? So it's something which is quite next to impossible. तो यहाँ पे आयनिकल चीज़ों का आयनी का यूज किया गया है। The boy grows up just like any other royal child raised. और ये जो बॉय किंग है छोटा सा, वो वैसे ही उनको बॉर्न एंड बॉटअप किया, वैसे ही रेज किया गया जैसे बाकी रॉयल बच्चों को रेज किया जाता। कैसे रेज किया गया? By drinking the milk of white cow. जो वाइट जो ब्रिटिशर्स वहाँ पर जो काउ होती हैं उन्हीं का मिल्क ये पीते थे। और by also looked after by English nanny. अब जो उनकी टेक केयर करती थी, जो उनकी देखभाल करती थी पूरा दिन, वो भी कोई ब्रिटिशर ही थी। एंड वॉचिंग इंग्लिश मूवी, और अंग्रेजों की ही मूवी देखते थे, ब्रिटिशर्स की ही मूवी देखते थे। मतलब चीज़ भी अंग्रेजों की खाते थे और उनकी टेक केयर भी एक लेडी, एक नानी, एक ऐसी लेडी करती थी जो वो ब्रिटिशर थी, और वो जो मूवी देखते थे वो भी वो ब्रिटिशर्स की ही देखते थे, अंग्रेजी मूवीज देखते थे basically. This let's read further. When he was 20, he was crowned king and came to know about the prediction about his death. अब जब वो 20 साल के हो गए, बिकॉज 20 साल से पहले वो इतने समझदार नहीं थे, तो जैसे ही on turning 20 he was crowned king, अब उनको उनकी राजगद्दी दे दी गई और उनको किंगशिप संभालने को बोला गया। As he was crowned king and came to know about the prediction, और जैसे ही उनको पता चला अपने प्रेडिक्शन के बारे में कि मेरी डेथ टाइगर से होगी, like a tiger would kill me, so then onwards, तब से 20 साल की एज से लेके he started killing a tiger, he started और नहीं होना चाहिए एग्जैक्टली टाइगर्स, और वो भी कितने, he started killing all tigers, और स्पेसिफिकली 100 टाइगर्स का उनका मिशन था।
And put a ban on the tiger hunt in state. और क्या कर दिया, एक अभी कैसी बातें कर रहा है, सटायर नहीं है, irony नहीं है, हम क्या बोले इसको। एक तरफ उनका मिशन उन्होंने सेट कर लिया, उनका गोल है कि मैं सारे के सारे टाइगर्स को हंट करूँगा, और दूसरी तरफ उन्होंने बैन लगा दिया टाइगर हंटिंग में। अब सटायर irony थोड़ा सा लग रहा है, बट इसमें फैक्ट क्या जो मैं आपको बताती हूँ कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, वाई उन्होंने बैन उन्होंने बैन क्यों लगाया on the tiger hunt hunt in state, क्योंकि कोई और टाइगर को हंट ना ना करे और उनका जो मिशन है वो जल्दी से जल्दी अकम्प्लिश हो जाए, कंप्लीट हो जाए। इसीलिए उन्होंने कहा अब अगर कोई टाइगर होगा तो उसको मैं ही किल करूँगा, वो मेरे हाथों ही किल होगा, और इस स्टेट में किसी को कोई भी राइट नहीं है कि वो एक भी टाइगर को किल करके दिखा दे। According to the astrologers, he needs to be careful with the 100th tiger, even if he successfully kills 99 tigers. और एस्ट्रोलॉजर ने पहले ही बोल दिया था कि भले ही आप uh, 99 टाइगर्स को बहुत सक्सेसफुली किल कर दो, but you have to be very much vigilant, you have to be very much careful in killing the nine, in killing the 100th tiger, because वो जो सौवा टाइगर होगा उसी से आपकी डेथ फॉर श्योर है। तो you have to be very careful, आपको बहुत सारी टेक्निक्स को फॉलो करना पड़ेगा, इतनी आसानी से आप हंड्रेड टाइगर को किल नहीं कर पाओगे। One time a high ranking British officer, और फिर यहाँ पे एक एग्जाम्पल बताते हैं कि कैसे एक हाई रैंक का ब्रिटिशर ब्रिटिश ऑफिसर आया और उसने बोला कि मेरे को टाइगर किल करना है। तो फिर वो यहाँ पर बोलते हैं किंग कि आप चाहो तो माउस किलिंग कर लो, मस्कीटो किलिंग कर लो, लेकिन टाइगर किलिंग यहाँ पर अलाउ नहीं है, वो मैं आपको कुछ भी हो जाए करने नहीं दूँगा। So one time a high ranking British officer visits its state and wants to go for a tiger hunt. और एक एक बार क्या होता है, एक ब्रिटिश के जो हाई रैंक के जो ऑफिसर्स आते हैं, जो अच्छी बड़ी प्रोफाइल वाले ऑफिसर्स होते हैं, वो उनकी स्टेट में विजिट करते हैं। कहाँ पे? प्रतिबम प्रति, प्रतिबमपुरम में। And wants to go for a tiger hunt. और उनको कहाँ जाना था? टाइगर हंट करने के लिए जाना था। और वो तो बैन करा था स्टेट में, वो टाइगर किलिंग का राइट सिर्फ एक पर्सन को था, वो कि किंग को था। ना however the Maharaja declined his wish. महाराजा ने बोला कि no, we can not fulfil your wish and you are you couldn't kill a tiger in specifically in my state. मेरे स्टेट में तो बैन है और मैं आप कितने भी बड़े ही रैंक के ऑफिसर क्यों ना हो, I can not permit you for doing so. And in order to secure the state from the uh, wrath of the British officer, और क्या करा, uh, और क्या कर लिया, अपने uh, लोगों को, अपने स्टेट के जितने भी लोग थे उनको सिक्योर कर लिया from the wrath of the British officer. British officer ताकि वो लोग हमें डोमिनेट ना करें, रूल ना करें, इसीलिए उनको वहाँ से भेज दिया। The Maharaja sent 50 diamond kings to the officer's wife whose, uh, whose worth was rupees 3 lakh. अब महाराजा ने क्या करा, अब उनको लगा कि यार मैंने इतने बड़े ब्रिटिशर, उस समय ब्रिटिश रूल चल रहा था, ब्रिटिशर।
ऑफिसर थे इतने हाई रैंक के, मैंने उनको मना कर दिया, उन्होंने मुझसे एक ही रिक्वेस्ट करी थी और वो भी मैंने मना कर दिया। अगर वो गुस्सा हो गए तो वो मुझे एंथ्रोन कर देंगे और हो सकता है फिर वो लोग यहाँ पर रूल करने लग जाए। तो इससे थोड़ा सा वो स्कैर्ड भी हो गए और थोड़ा सा उनको अच्छा नहीं लगा। तो उन्होंने क्या करा, उसको कॉम्पनसेट करने के लिए वाज वेरी विटफुल, तो उन्होंने क्या करा, महाराजा सेंट 50 डायमंड रिंग्स, 50 डायमंड रिंग्स उन्होंने ऑफिसर की वाइफ को भेजी जिनकी वर्थ थी 3 लाख रुपीस। ये सोचते हुए कि ये कॉम्पनसेशन है, वो, वो खुश हो जाएंगी, कि वाइफ खुश हो जाएंगी तो हस्बैंड को कंट्रोल कर लेंगी और ऐसी बात जो सिचुएशन थी वो नॉर्मल हो जाएगी फिर से। Within 10 years, the Maharaja successfully slays 70 tigers. तो 10 साल के अंदर अंदर, मतलब उन्होंने पहला टाइगर किल करना शुरू करा था when he was at the age of 20, 20 year में किल करा और सक्सेसफुली 10 इयर्स के अंदर अंदर 10 साल में उन्होंने सक्सेसफुली कितने, मतलब 30 ईयर की एज में उन्होंने कितने टाइगर्स किल कर लिए, 70 टाइगर्स को सक्सेसफुली स्ले कर दिया, किल कर दिया सिर्फ 30 इयर्स की एज में। But after that there were no tigers left in Pratibandhapuram. अब uh, जब 70 टाइगर्स किल हो गए और प्रतिबंधपुरम स्टेट में सिर्फ 70 टाइगर्स थे और टाइगर्स ही नहीं थे, पूरे किल करके तो ख़त्म कर दिए किंग ने, अब और टाइगर्स कहाँ से आएंगे। Hence to complete his target of killing 100 tigers, और उनका टारगेट क्या था, killing 100 tigers, he marries a girl from the royal state. अब वो एक ऐसी लड़की से शादी करते हैं और वो शादी का उनका मेन पर्पस क्या होता है, because वो उस जगह के जितने भी टाइगर्स हैं वो उनको भी किल कर सके, और इसीलिए उन्होंने ऑर्डर दिया था कि ऐसी जगह की कोई लड़की को देखना मेरे लिए जो मैं, जिससे मैं शादी करूं, जहाँ पे टाइगर्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। सो wherever we hence to complete, अपने टाइगर को, अपने टारगेट को कंप्लीट करने के लिए of killing 100 tigers, he marries a girl from the royal state that has more tigers so that he can complete his target. ऐसा उन्होंने क्यों करा, सो that उनका जो मिशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाए। Wherever he visits his in-laws और uh, whenever, sorry, और जब भी वो अपने in-laws को विजिट करते, जब भी वो उनके घर जाते, he used to make sure कि आज मेरा टारगेट है मैं 4 से 5 टाइगर्स को तो किल करूंगा ही करूंगा, जिस जिससे कि मेरा जो टारगेट है, जो रिमेनिंग थर्टी टारगेट, थर्टी टाइगर्स का जो टारगेट है वो जल्दी से अकम्प्लिश हो जाए। So whenever he visits his son, his in-laws, he makes sure that he kills 5 to 6 tigers each time. हर बार वो इतने टाइगर तो किल करें ही करें। इससे क्या होगा, 30 टाइगर्स थे तो च-, 5-6 विजिट्स में उनका ये टारगेट कंप्लीट हो जाएगा और 100 टाइगर वो सक्सेसफुली किल कर चुके होंगे। In addition, in this way he was able to kill, और उनकी बात काफ़ी सक्सेसफुल भी हुई, उनका जो थॉट था वो काफ़ी उसको अप्रोच भी कर पाए अच्छे तरीके से। So he was able to kill 99 tigers but he was unable to find the hundred tiger. और ऐसे क्या करा, जहाँ पे उनकी वाइफ थी, उन इन लॉज की जो प्लेस थी, वहाँ के भी उन्होंने 29 टाइगर्स को सक्सेसफुली किल कर दिया। अब बात बची थी लास्ट टाइगर की, जो कि हंड्रेड टाइगर था और जिससे उनको बहुत मेजर थ्रेट था, मेजर डेंजर था और जिससे उनको बहुत केयरफुल रहना था, बहुत अलर्ट रहना था। So on not finding the hundred tiger, the Maharaja became violent and threatened the Diwan. अब जब उनको सौवा टाइगर, जो लास्ट टाइगर जब उनको नहीं मिल पाया वहाँ अपनी वाइफ के स्टेट में भी, तो उनको बहुत गुस्सा आ गया, बहुत फ्यूरियस हो गए, गुस्से में आ गए, वायलेंट हो गए, भड़क गए और थ्रेट करते हैं दीवान को। उनका जो सबॉर्डिनेट था दीवान, उनको वो थ्रेट करते हैं, उनको धमकी देते हैं। In order to save himself from the fury of the king, the Diwan got an old tiger from the circus and with great difficulty put him in the forest. और क्या करा दीवान अब डरा घबरा डर गया, घबरा गया कि वो क्या कर सकता है, किंग को इतना गुस्सा आ रहा है और किंग ने धमकी दे दी थी अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो मेरे लिए एक टाइगर ढूंढ के लाओ, बिकॉज वो एक ही टाइगर उनको चाहिए था अपने टारगेट को कंप्लीट करने के लिए। तो दीवान काफ़ी डरा सहमा हुआ। In order to save himself from the fury of the king, king के डर, किंग के थ्रेट से इतना डरा हुआ था, किंग के गुस्से से इतना डरा हुआ था कि दीवान ने क्या करा, he got an old tiger from the circus. Circus में जो टाइगर शोज होते हैं वो सर्कस से एक ओल्ड टाइगर को लेके आ गए और बहुत डिफिकल्टी के साथ उनको उन्होंने फॉरेस्ट में अपनी कार में लोड करके लाए और फिर कार से रातों रात उन्होंने उनको उस फॉरेस्ट में, जंगल में छोड़ दिया ताकि इसका ये शिकार कर ले और उनका टारगेट कंप्लीट हो जाए। क्योंकि Diwan was very much he, he was very much uh, feared with uh, the threat of the king. उनको बहुत डर, वो बहुत डरे हुए थे कि किंग अगर उनको टाइगर को वो नहीं किल पाए, किल कर पाए तो मुझे तो पक्का किल कर ही देंगे, तो इस कारण से वो काफ़ी डर। So he told Maharaja about the tiger. अब किसने बताया महाराजा को टाइगर के बारे में? दीवान ने महाराजा को बताया अबाउट द टाइगर. क्या बताया कि कोई एक जो लास्ट हंड्रेड टाइगर था उसके बारे में यहाँ पे बताया। बिकॉज यहाँ पे हम क्या देख रहे थे, दीवान बिकॉज वो बहुत डर गए थे और उन्होंने एक सर्कस के ओल्ड टाइगर को अपनी कार में लोड करा और उसको फॉरेस्ट में छोड़ दिया ताकि टाइगर, ताकि किंग उसको टाइगर को ढूंढ ले और उसको किल करके अपना टारगेट कंप्लीट कर ले और हमारी जान को छोड़ दें। So he told Maharaja about the tiger. So Maharaja went on a hunt and shot the tiger and felt victorious and happy. और फाइनली जैसा उन्होंने प्लान करा था वैसे ही चीजें हुई। Maharaja went on a hunt और वो हंट पे निकले और उस टाइगर को अपनी गन के बुलेट से शॉट करा और उनको जब उसको किल कर दिया, ही फेल्ट वेरी विक्टोरियस। उनको उनको लगा कि मेरी विजयी हो गई है, मैं जीत गया हूँ और उनको बहुत खुशी हुई। इसके साथ साथ खुशी क्यों हुई? बिकॉज जो खतरा उनके सिर पे मंडरा रहा था, जो जो थ्रेट उनको लग रहा था कि उनकी जो डेथ होगी वो टाइगर से होगी, अब वो जो उनका जो प्रिडिक्शन था उनके बारे में वो उन्होंने उसको फेल कर दिया और वो सक्सेसफुल फील करने लग गए अब और बहुत खुश हो गए। But then again he did, अब यहाँ पे आता है एक थोड़ा सा twist. But then again he didn't know that his bullet miss and the tiger was alive. और क्या हुआ, ये इंपॉर्टेंट चीज हमें ध्यान रखनी है कि क्या हुआ कि उन्होंने ये बात पे ध्यान नहीं दिया कि जो बुलेट निकली थी उनकी गन से वो उन्होंने बहुत एम करते हुए करा, बट एक हेयर लाइन डिफरेंस से, मतलब एक एक जो हेयर होता है ना, इतने बारीक डिफरेंस से वो बुलेट मिस कर गई और टाइगर वो जिंदा ही था, बस वो फेंट होके गिर गया था, बेहोश हो गया था आवाज की वजह से, क्योंकि वो वैसे ओल्ड टाइगर था सर्कस का, बट वो अभी मरा नहीं था। मतलब जो मिशन था, जो टारगेट था हंड्रेड टाइगर्स को कंप्लीट करने का, वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ। बट बट किंग को तो ऐसा लग रहा था कि उनका मिशन कंप्लीट हो गया है। Now, but then again, he didn't know that his bullet missed and the tiger was alive and he only collapsed out of fear. और वो सिर्फ डर की वजह से वहीं पर वो कोलैप्स हो गया था, वहीं पर वो गिर गए थे बिकॉज ओल्ड टाइगर था। No one has the guts to tell the truth to the king. अब किसी में इतने गट्स नहीं थे, किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि कोई महाराजा को जाके बता दे कि सर जो आपने वो लास्ट टाइगर को जो हिट करा था वो मरा नहीं है, वो अभी भी जिंदा है। किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी क्योंकि वो गुस्सा उनका पता नहीं था, वो किसी इंसान को ही हिट ना शूट ना कर देते और किसी इंसान की डेथ हो जाती, हंड्रेड इंसान होता जिसकी डेथ हो जाती। तो वो ऐसा कुछ नहीं चाहते थे, तो डर के मारे किसी ने भी इतना डेयर नहीं करा कि वो किंग को रियलिटी के बारे में एक्वेंट करते और रियलिटी के बारे में बताते। So to tell the truth to the king, so they killed the tiger and brought it in a grand procession. तो उन्होंने क्या करा कि चलो हम लोग इसको खुद ही मार देते, आधा तो ये बेहोश है, आधा हम इसको मार देते। उन्होंने उसको हिट कर दिया और <coughs> सॉरी, जब वो टाइगर मर जाता है तो उसको एक बहुत ग्रैंड प्रोसेशन, जिसको बहुत झांकी के फॉर्म में सब बाराती जैसे ऐसे लेके आते हैं और उनको वो किंग के पैलेस में ले आते हैं, किंग के किंगडम में ले आते हैं ऐसे। Lastly the Maharaja was joyful and happy. और आखिरी में महाराजा को बहुत रिलैक्स फील हुआ और बहुत ही कंटेंट फील हुआ। अब रिलैक्स क्यों फील हुआ? क्योंकि उनका जो टारगेट था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया और उनका जो मिशन था उन्होंने उसको अटेन कर लिया। अब वो he was free from all sorts of थ्रेट्स या जो भी वो उनकी जो प्रेडिक्शन थी एस्ट्रोलॉजर ने उनके बारे में करी थी, वो सबसे फ्री हो गए। अब वो बहुत जॉयफुल और बहुत ही हैप्पी फील कर रहे हैं। सो, इसीलिए कुछ दिनों के बाद उनके बेटे का बर्थडे था, वो भी थर्ड बर्थडे था। तो कुछ दिनों के बाद जब उनके बेटे का बर्थडे था, so on his son's birthday he buys a wooden tiger as a gift for him. तो अब वो बहुत सारी शॉप्स पे जब देखते हैं तो उनको कुछ वर्थ गिफ्ट नहीं लगता कि मैं अपने बेटे को दूं, but on founding one shop तो उन्होंने देखा कि एक वुडन का टाइगर है। अब उनको लगता है कि this should be a good gift which I could gift my son. तो उनको इससे अच्छा कोई और गिफ्ट नहीं लगा because he was also considered as Tiger King. तो उनको सबसे अच्छा गिफ्ट एक यही लगा कि क्या मैं गिफ्ट करूं, एक वुडन का टाइगर मैं गिफ्ट करूं अपने बेटे के थर्ड बर्थडे पर। The tiger had rough edges and while playing with it, he gets a wood cut in his hand, which later on advances into an infection. अब क्या हुआ, tiger had rough edges. जब लकड़ी, आपने देखा होगा आपके घर में भी जो वुडन डोर्स होते हैं या कोई भी लकड़ी का टेबल होता है, कई बार अगर उसके एजेस शार्प नहीं होते हैं और एजेस अगर उसके फाइन नहीं होते हैं, स्मूथ नहीं होते हैं, रफ होते हैं, थोड़ी थोड़ी सी लकड़ी ऐसे से निकली रहती है, उसको प्रॉपरली वो लोग अगर स्क्रैच नहीं करते हैं तो उसमें कुछ कुछ लकड़ी के ऐसे ऐसे यू नो स्लीवर्स ऐसे निकले रहते हैं। और वो ऐसा ही केस था because वो किसी सेमी स्किल या अनस्किल्ड कारपेंटर ने बनाया था, जिसकी वजह से उसके एजेस रफ थे, उनमें से थोड़ी सी लकड़ी निकल रही थी। और जब वो अपने बेटे के साथ उस टॉय टाइगर के साथ खेल रहे थे, he gets a wood cut, और वो एक लकड़ी का पार्ट, वो जो एक स्लीवर था उनके हाथ राइट हैंड की पाम में घुस जाता है और उनका जो और जो लेटर क्या हो जाता है, उनको एडवांस हो जाता है इनटू एन इन्फेक्शन, और आगे बढ़ते बढ़ते वो उनके वो जो इन्फेक्शन था उनके हाथ में, जिसकी वजह से पस क्रिएट होती है और वो इन्फेक्शन पूरी बाजू में फैल जाता है। And because of it he dies, और इसकी वजह से फाइनली उनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है। और जब उनकी सर्जरी होती है तो इट इज़ फाउंड that कि उनकी डेथ हो जाती है और फाइनली वो वुड का जो टॉय टाइगर था उसकी वजह से उनकी डेथ होगी। Therefore fatefully as destined to happen, ये तो होना ही था। The hundredth tiger, although made of wood, although that was lifeless, although that was inanimate, उसमें कोई फ्लैश फ्लैश और ब्लड नहीं था, वो लकड़ी का था, वो लाइफलेस टाइगर था, बट उसने भी किंग की डेथ कर दी। टेक्स इट्स रिवेंज, अपना वो बदला लेता है, सारे 99 टाइगर्स का वो बदला लेता है और किंग को वो किल कर देता है, जैसा कि डेस्टिनी में लिखा था या जैसा कि फेटफुली होना ही था। So with this we end with the discussion of this beautiful chapter, जिसको बहुत ही सटायरिक वे में, आयनिकल वे में लिखा है हमारे ऑथर ने। Now coming towards the conclusion of the chapter, so by means of the Tiger King summary, <clears throat> The writer wants to say that no one can change what is written in destiny, no matter what they do. देखिए, इससे लिटरली हमें भी ये चीज़ सीखने को मिलती है और आपको भी ये लेसन लेना चाहिए कि जो किस्मत में लिखा है और जब किस्मत में लिखा है, और ऐसा अपने, अ, जो प्री, अ, एंसेस्टर्स हैं, हम अपने जो पुराने लोग हैं, जो बड़े, अ, लोग हैं, वो ऐसा ही बोलते हैं कि समय से पहले और किस्मत से ज़्यादा कभी किसी को नहीं मिला है। And so goes here also कि, अ, the writer wants to say that no one can change what's written in destiny. जो हमारी किस्मत में लिखा है वो तो कुछ भी हो जाए हमें मिलेगा ही मिलेगा, कैसे भी मिले, कहीं पर भी मिले, बट वो मिलेगा ही मिलेगा। और वो भी कब मिलेगा? जब एग्जैक्टली उसका टाइम डिफाइंड है, वो समय से पहले नहीं आएगा और जितना लिखा है किस्मत में उतना ही आएगा। हम उसको पॉजिटिव वे में भी कंसिडर कर सकते हैं और नेगेटिव वे में। तो ये जो एग्जाम्पल हमें बता रहा है, no matter what they do, चाहे लाख कोशिशें कर लें, जो किस्मत में लिखा है वो मिलना ही है, जब लिखा है तब मिलना है। तो ये जो कंक्लूजन था ये थोड़ा सा नेगेटिव वे में जा रहा था, बट मैं अगर आपको एक पर्सनल लेसन देना चाहूँ इस चैप्टर से, so it's just that to all my board aspirants कि देखो आप मेहनत करते जाओ, ये मत सोचना कि लाख कोशिशें कर ले कुछ नहीं होना, जो किस्मत में वही होगा, बट नहीं, ऐसा नहीं बोलूंगी। आप कोशिश जरूर करिए, आप कोशिश करते रहिए। यहाँ पे अगर हम एग्जैक्टली इसको समझें या इसको हम इन्फर करें तो हम ये समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं किंग की गलती थी और ओवर कॉन्फिडेंस था कि वो टाइगर किल हो गया। अगर he would be very alert, cautious होते, उन्होंने चेक किया होता तो उनको भी पता चल जाता कि ऐसा नहीं है। But anyways, ignoring the story, message is that कि आपको एफर्ट्स तो ज़रूर करनी है और फिर जो किस्मत में लिखा है अच्छा ही लिखा होगा, बहुत अच्छा है, वो ज़रूर आपको मिलेगा at right time. So do your efforts in a positive direction. यहाँ पे जो एफर्ट्स करी गई थी बाय the king वो सारी नेगेटिव डायरेक्शन में करी थी। किसी को किल करना, किसी के, uh, even at the cost of life, अपनी लाइफ को बचाना, this was not a noble cause. तो आप कर्म करते रहिए, पॉजिटिव वे में फल जरूर मिलेगा। So now let's head towards discussion of the question and answers which are given after your after the completion of chapter. So sabse pehla, the story is a satire on the conceit of those in power.
How does the author employ the literary device of dramatic irony in the story, जिसके बारे में हमने सब कुछ पढ़ा है। जल्दी से इस क्वेश्चन को रीड करते हैं। So Ours, on surface level, the Tiger King seems to be a simple story about a royal prince. अब अगर हम इसको ग्राउंड लेवल पे डिस्कस करें, लाइक बेसिक लेवल पे अगर हम इसकी बात करें, तो ये जो, अ, चैप्टर है Tiger King, ऐसा लगता है it seems to be simple story about a royal prince. एक रॉयल प्रिंस, एक किंगिश प्रिंस के बारे में बहुत ही ये सिंपल स्टोरी है। His growth and exploits as a king, उनकी ग्रोथ कैसे होती है और कैसे वो एक्सप्लॉइट करते हैं चीज़ों को, being a king, being a powerful authority. The prophecies at his birth about the manner of his death make the story interesting by introducing the element of surprise and suspense. तो ये दो चीज़ें कब आई? जब प्रोफेसीज, जब उनके बारे में जो भविष्यवाणी हुई थी, जो चीफ एस्ट्रोलॉजर ने करी थी, अ, कब करी थी? At his birth about the manner of his death, कि किस तरीके से उनकी डेथ होगी, तो एक टाइगर किल करेगा इनको। That make the story interesting by introducing the element of, और यही चीज स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाता है जब इंट्रोड्यूस करता है element of surprise and suspense. On a deeper level, और अब हमने बात करी थी बिल्कुल एक बेसिक लेवल पे बात करें, अब अगर हम इसकी तह तक जाएं, इसको डीपली डिस्कस करें, तो हमें क्या पता चलता है। So on a deeper level the story is a satire on the concept of those in power. ये बिल्कुल सही है, ये स्टोरी बहुत अच्छे तरीके से उन पे सटायर करता है कि जो लोग पावरफुल होते हैं, जो लोग, अ, किंग होते हैं, जिनके हाथ में सारी पावर्स होती है, जो को, इसका कोई भी अनड्यू एडवांटेज ले सकते हैं, तो उन पे बहुत अच्छा सटायर है ये। It is usually seen that those in power, यहाँ पे those in power कौन, किसकी बात हो रही है? यहाँ पे those in power मतलब यहाँ पे किंग की बात हो रही है। So, uh, it is usually seen that those in power have too much pride in themselves and what they do. अब जिनके पास भी बहुत सारी ताकत होती है, बहुत पावरफुल होते हैं, बहुत रिच होते हैं, उनको अपनी हर चीज़ में बहुत प्राउड फील होता है, उनको अपने आप पे बहुत एक घमंड रहता है और वो हमेशा उनका जो कॉन्फिडेंस है वो ओवर कॉन्फिडेंस होता है उन लोगों को, जो भी वो करे वो जैसे भी करे। Two such specimens in the story are the Tiger King and the British officer. अब ऐसे ही दो एग्जाम्पल हमें स्टोरी में देखने को मिले। एक जो बेस्ट एग्जाम्पल था वो Tiger King का था और दूसरा कि ब्रिटिश ऑफिसर, वो भी हाई रैंक का ब्रिटिश ऑफिसर था। The author employs dramatic irony and humor to show their faults and weaknesses. अब ये जो ऑथर है बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अपनी यू नो बहुत विटफुल तरीके से वो इन दोनों, अ, ही एम्प्लॉयज ड्रामेटिक irony, बहुत ज़्यादा आयनिकल और ह्यूमर, अ, यूज करते हैं to show their faults and weakness, कि क्या इनमें कमियां थी, क्या इनकी खामियां थी, क्या गलतियां थी इन लोगों में, इन दोनों में।
The words of these characters carry an extra meaning. They do not know what is going to happen. The Tiger King resolves to hunt a hundred tigers to disapprove the prediction of the astrologer. और यहाँ पे क्या उनके जो वर्ड्स थे, the words of these characters, चाहे ब्रिटिश ऑफिसर के हो या फिर वो Tiger King के वर्ड्स क्यों ना हो, they carry an extra meaning. उनमें एक्स्ट्रा, उनमें कोई छुपे हुए मीनिंग्स होते थे। They do not know what is going to happen. उनको ये नहीं पता था कि वाकई में ऐसा होता है कि किसी ने अगर आपकी डेस्टिनी बनाई है, अगर, अ, किसी ने, अ, सॉरी, अगर किसी ने आपका फ्यूचर प्रिडिक्ट किया है तो क्या वो बिल्कुल सही है, क्या वो बात सही प्रूव होगी ही होगी। और आपने बिना साइंटिफिक तरीके से या बिना लॉजिकली सोचे आपने एक एफर्ट करी और हंड्रेड टाइगर्स को किल कर दिया रूड वे में। ये, ये कौन सी ह्यूमैनिटी है? ये आपकी क्या क्रूअल विकेडनेस नेचर के बारे में बता रहा है। So they do not know what is going to happen. The Tiger King resolves to hunt hundred tigers to disprove the prediction of the astrologer. और ऐसा ही एक एफर्ट किसने किया था? Tiger King ने। क्यों किया था? टू डिस्प्रूव करने के लिए, जो एस्ट्रोलॉजर्स ने उनके बारे में जो प्रेडिक्शन दिया था उसको डिस्प्रूव करने के लिए। और in his stubbornness he falls prey to a wooden tiger. और उनकी जिद की वजह से उनका ही घमंड उन्हीं से टूट गया। कैसे टूटा? जब एक लकड़ी का टाइगर, जब एक वुडन टाइगर, एक टॉय ने उनको किल कर दिया और उनकी वो जो डेस्टिनी थी वो ट्रू हो गई। और जो लिखा था फेट में which was destined to happen वो तो हुआ। वो कुछ भी कर लें, वो कैसे भी कर लें, एक लाइफलेस टाइगर ने उनको लाइफलेस बना दिया। So this is the bigger, uh, biggest satire जो यहाँ पर हमें देखने को मिला। द हाई, अब दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर आता है, the high ranking British officer is equally vain. वो भी बिल्कुल ऐसा ही व्यर्थ की एफर्ट करी थी उन्होंने जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। He is more interested in photograph with, uh, carcass than hunting itself. अब उन्होंने एग्जैक्टली बोला क्या था, उन, जब, uh, उन्होंने परमिशन ली कि can I go for tiger hunting in your state, तो जब टाइगर ने, uh, जब किंग ने मना कर दिया कि टाइगर हंटिंग is ban या प्रोहिबिटेड है इस स्टेट में, you are not suppose to do that, तो और जो कर सकता है वो सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ टाइगर हंट। तो तब ब्रिटिश ऑफिसर ये जो थे हाई रैंक के, उन्होंने बोला कि what I all I want is, मेरे को ये नहीं चाहिए कि मैं टाइगर को हंट खुद अपने हाथों से करूं, आप उसको किल कर दो because it is your wish, your desire, but मैं बस चाहता हूँ कि वो किल्ड टाइगर के साथ मेरी एक फोटो हो जाए और सीम्स लाइक कि मैंने उस टाइगर को किल कर। तो क्या ये बातें कर रहे हैं, like this is the biggest, uh, you know satire which is used. He is more interested in photograph, तो उनको फोटोग्राफ क्लिक कराने का ज्यादा इंटरेस्ट था with carcass, the dead body को बोला गया यहाँ पे। Then hunting itself, the Tiger King offers to organise any other hunt except tiger hunt.
और, अ, ये जो Tiger King है वो उनको बोलते हैं आप कुछ और हंट कर लीजिए, आप चूहों को हंट कर लीजिए, आप मस्कीटो को हंट कर लीजिए, कि टाइगर हंट नहीं कर सकते because उसका राइट तो सिर्फ मेरे पास है। So tiger hunt offers to organise any other hunt, कुछ भी कर लीजिए एक्सेप्ट टाइगर हंट, आप ये नहीं कर सकते। आप बोर हंट कर लीजिए। बोर क्या होता है? जंगली सुअर को बोर बोला जाता है जो बड़े बड़े होते हैं, तो आप बोर हंट कर लीजिए, आप माउस हंट कर लीजिए ना, चूहों का शिकार कर लीजिए, और मस्कीटो हंट, आप, आप मच्छरों का शिकार कर लीजिए, आप इन सबको मारिए ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट टाइगर को नहीं मार सकते हो। तो then he has to lose 3 lakh of rupees. और इसकी वजह से, अ, क्या मूर्खता करी कि, अ, ये क्योंकि उन्होंने उनकी बात को डिस्प्रूव कर दिया था, रिफ्यूज कर दिया था उनके प्रपोजल को, उनकी बात को, अ, करने से मना कर दिया, और इसीलिए उनको कॉम्पनसेट करने में 3 लाख सम ऑफ मनी उनको पे करना पड़ा, बिकॉज जब उन्होंने 50 डायमंड की रिंग्स ऑर्डर करी थी तो उसका पूरा बिल उनको ही पे करना पड़ा। किसको? Tiger King को। To please, uh, Britisher, uh, British officers wife, उनकी वाइफ को प्लीज करने के लिए उनको ये पे करना पड़ा। So he has to lose 3 lakh of rupees for his refusal. The ego of the British officer is satisfied, और उनकी ईगो भी सेटिस्फाई होगी कि उसने उसको कंपनसेट कर दिया 3 लाख से। हम बोले चलो ठीक है यार, वो झुक तो गया, लाइक ह्यूज हो गई, ये क्या है ये कि आपकी विश क्या थी, फिर वो विश चेंज हो गई फोटोग्राफ पे, फोटोग्राफ से 3 लाख रुपए में आप कॉम्पनसेट हो गए, what is this? So then when his wife is pleased to get diamond ring sent by the Maharaja, तो वो भी बहुत सेटिस्फाई हो जाते हैं, वो भी बहुत खुश हो जाते हैं और अपनी बातों को भूल जाते हैं कि अब मैं, मुझे कोई रिवेंज नहीं लेना महाराजा के साथ कि उन्होंने मेरी बात क्यों नहीं मानी। So this is all about कि जो हमें एग्जाम्पल देखने को मिले दो कैरेक्टर्स के बारे में, इनसे पता चलता है कि किस लेवल की, आ, का माइंडसेट था इन लोगों के साथ, आ, जो बहुत ही अच्छे सटायर के बारे में हमें बता रहे हैं। Heading with the next question, what is the author's indirect comment on subjecting innocent animals to the willfulness of human beings? ये बहुत ही सेंसिबल टॉपिक है, it is worth discussing. So what is the author's indirect comment on subjecting innocent animals to the willfulness of human beings? हम अपनी इच्छाओं के लिए, अपनी नीड्स, डिमांड्स, डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए उन इनोसेंट एनिमल्स को किल करते हैं, उनका हंट करते हैं just for the sake of our benefit. तो ये कहाँ तक सही है, हम इसको जस्टिफाई करना है। So let's immediately look at the answer. For centuries, सालों से, कितने century is a period of 1 century is equal to, यहाँ पे 100 कितना कॉमन देखने को मिल रहा है, 100 टाइगर, 100 ईयर, और फॉर सेंचुरी सालों से, मतलब 100-100 साल के कितने पीरियड आ गए, 300-400 साल। सो फॉर सेंचुरीज, ये आज का नहीं है, डिकेड का नहीं है, सेंचुरीज की बात हो रही है कि क्या होता रहा, चार सौ पाँच सौ सालों से ऐसा होता रहा। Innocent animals have been subjected to the will, wildfulness of human beings, wilfulness.
Of human man has been killing animals for sport, meat और ऑर्गन्स ऑफ बॉडी। अब क्या करते हैं, हज़ारों सालों से ऐसा होता आ रहा है कि जितने भी ये इनोसेंट एनिमल्स होते हैं, they have been subject to the wilfulness of human beings. ये आ, इंसानों की इच्छाओं को पूरी करने के लिए बलि चढ़ते हैं। Man has been killing animals for, अब इंसान जानवरों का किल किस किस पर्पस के लिए करता है, स्पोर्ट्स के लिए करता है, as a sport activity, as a leisure activity, as a hobby और एंटरटेनमेंट के लिए करते हैं, उनका फ्लेश खाने के लिए करते हैं, और last organs of the body उनके यूज़ किए जाते हैं मल्टीपल पर्पसेस के लिए। तो उन सब चीज़ों के लिए इलीगल और अनलॉफुल तरीके से इनोसेंट एनिमल्स को हंट किया जाता है, किल किया जाता है by we people. The author doesn't make any direct comment about it in the story. Story में तो कोई डायरेक्ट कमेंट नहीं करते हैं। Man advances strange logic to defend even his unlawful and cruel acts. अब मैन क्या करता है, एडवांस करता है अपने जो स्ट्रेंज लॉजिक होते हैं ना अपनी बात को बचाने के लिए। अब मेरा तो रीज़न बहुत जस्टिफाइड था, मेरा रीज़न तो बहुत जेन्युइन था, अगर मैं उनको नहीं मारता तो वो मुझे मार देते, तो एक को तो मरना ही था, तो I thought of killing them. तो अपने लिए अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए, अपने दिल को तसल्ली देने के लिए, लाइक ऑल is well, ठीक करा तो बहुत अच्छा काम करा किल करके, तो just for the sake of defending themself और फॉर देयर मियर और दैट टू वियर्ड सेटिस्फैक्शन के लिए वो ऐसे एक्सक्यूजेस देते हैं। So man advances strange logic, इतने स्ट्रेंज वियर्ड लॉजिक देते हैं to defend even his unlawful and cruel acts के लिए। Then the Maharaja quotes an old saying, you may kill even a cow in self defense. और यहाँ पे महाराजा एक कोट देते हैं जो पुराने अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए, अपने दिल को तसल्ली देने के लिए कि अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ तो सही है, कोई गलत नहीं है इसमें, भले वो क्रूअल टास्क है, भले वो विकेड टास्क है, वो अनलॉफुल है, वो अनइथिकल है, इलीगल है, ये सब जानते हुए फिर भी वो कर रहे हैं और उसको जस्टिफाई भी करते हैं। क्या बोलते हुए चैप्टर में महाराजा बोलते हैं कि you may kill even a cow in self defence, कि आपको अगर आत्मरक्षा करनी है सेल्फ डिफेंस के लिए, भले काउ क्यों ना हो, अगर आपको उसको भी किल करना पड़े तो दैट्स ओके। अब काउ का एग्जाम्पल यहाँ पे क्यों लिया है, because cow is considered to be the holy animal. हम काउ को एज अ मदर कंसिडर करते हैं who nurtures the entire world, और हम काउ को वर्शिप करते हैं एज गॉडेस। तो उसको इतने होली एनिमल को भी किल करना सेल्फ डिफेंस के लिए, that is logical, that is very much justified. तो अपनी बात को वो जस्टिफाई कर रहे हैं by quoting this old saying. Hence he finds no objection to kill tigers in self defence. और वो कह रहे हैं जब हम एक गाय को किल कर सकते हैं सेल्फ डिफेंस के लिए तो टाइगर कौन सी बड़ी चीज है, हम टाइगर को भी कर सकते हैं सिमिलर वे में।
It reveals not only the callousness of human beings towards wildlife, but their disregard for maintaining ecological balance. अब यहाँ पे क्या बोल रही है कि ये बातें जो हैं ये क्या रिवील करती है, क्या दर्शाती हैं that not only the callousness of human beings, मतलब इंसान की, अ, रूड, वियर्ड, अ, ये जो अन, ये जो क्रूअल नेचर है, अनकंसर्न जो अप्रोच है towards wildlife, but their disregard for maintaining ecological balance. Uh, but ये बिल्कुल कंसिडर नहीं करते हैं कि इकोलॉजी को बैलेंस करना भी सेम टाइम बहुत ज़रूरी है, ये सबको इग्नोर करते हैं। The extinction of tiger species in Pratibandapuram state and the state ruled by the Maharaja's father-in-law imply illustrates the result of man's cruelty towards wild animals. और एंड में क्या हुआ था, जब किंग की भी डेथ हो गई थी तो क्या हुआ था, एक्सटिंक्शन ऑफ टाइगर स्पीशीज। अब टाइगर जितने भी थे 70 टाइगर्स ऑल टुगेदर एक स्टेट में सर्वाइव करते हैं और 70 के 70 टाइगर्स को अगर किल कर दिया जाए तो क्या आपको नहीं लगता ये जो स्पीशीज है एक्सटिंक्शन के वर्ज पे आ जाएगी? Yes, it would be on the verge of ending. So <coughs> the extinction of tiger species species in Pratibandapuram state and the state ruled by Maharaja's father-in-law. और फिर उसके बाद बिकॉज, अ, उनका जो बेटा था वो तो अभी 3 ईयर थर्ड बर्थडे ही सेलिब्रेट कर रहे थे, वो 3 साल का ही था, अभी रूल नहीं कर सकता था, तो उनकी एब्सेंस में किसने रूल करा, उनके फादर इन लॉ ने रूल करा। ये इम्प्लाई, ये इलस्ट्रेट करता है the result of man's cruelty कि आप अगर नेचर के लिए, अगर आप दूसरे लिविंग क्रिएचर्स के लिए इतने क्रूएल, इतने विकेड प्रूव होगे तो वो चीज़ें आपके साथ भी इतनी क्रूएल या इतनी विकेड प्रूव होंगी towards wild animals. An old tiger has to be brought from the People's Park in Madras to satisfy the king's whim to kill 100 tigers. और इसके लिए उनकी बस एक टा-, एक, अ, किंग की ईगो, एक किंग की नीड, एक डिजायर, एक गोल, एक मिशन, एक ऐसा क्रूअल ऑब्जेक्टिव, उसको सेटिस्फाई करने के लिए क्या किया गया, पीपल्स पार्क में, अ, मद्रास के, अ, एक पीपल पार्क था, वहाँ से उन्होंने एक ओल्ड टाइगर को बुलाया और अपनी बस ईगो को, अपनी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए उस ओल्ड टाइगर को भी किल कर दिया। So this is not exactly that, but this puts a question कि ये कहाँ की ह्यूमैनिटी है, ये कहाँ की कर्टसी है, ये कहाँ की सिंपैथी है towards the life, the living life that surrounds you, that supports you. So With this, let's move towards the next question. How would you describe the behavior of the Maharaja's minions towards him? Do you find them truly sincere towards him, or are they driven by fear when they obey him? Do you find a similarity in today's political order? So let's check with the answer. So here we go with the answer. But पहले जल्दी से समझते कि मिनियंस होते क्या है। So how would you, हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे behaviour of the Maharaja's minions towards him? महाराजा के जो भी, अ, मिनियंस थे वो उ-, उनकी तरह उनके लिए कैसा बिहेव करते थे, या वो अपने राजा के बारे में क्या सोचते। राजा की जो प्रजा होती है, राजा के जो सब्जेक्ट, किंग एंड सब्जेक्ट्स, तो सब्जेक्ट्स के, अ, का बिहेवियर या उनके थॉट्स क्या थे towards king. Do you find them truly sincere towards him? क्या आपको ऐसा लगता है वो ट्रूली सिंसियर थे? क्या वाकई में वो उनकी बातों को ओबे, या फिर वो किसी धमकी की वजह से डरे सहमे थे और वो उनकी कमांड्स को ओबे करते थे? Or are they driven by fear when they obey him? Do we find a similarity in today's political order? तो जब हमने वो एग्जाम्पल देखा था कि वो अपने दीवान को, अ, बुलाते हैं और उसको ऑर्डर देते हैं कि मेरे को एक टाइगर चाहिए जिसको मुझे किल करना है और एल्स I kill you, तो उसकी वजह से इतना डर गया था कि वो कहाँ से, अ, मद्रास के एक, अ, पार्क, पीपल पार्क से वो एक ओल्ड टाइगर को लेके आया और उसको फॉरेस्ट में रातों रात छोड़ दिया, जिसकी वजह से उसको वो किल कर ले किंग और उनका वो गोल जो है वो कंप्लीट हो जाए। तो क्या वो सिंसियरिटी से उनको ओबे करते थे as a token of respect, या वो डर की वजह से वो उनको ओबे करते? Let's check with the answer. So a minion is an unimportant person in an organization who has to obey orders. अब मिनियंस यहाँ पे एग्जैक्टली, uh, राजा की प्रजा को बोला गया है। वो एक अनइम्पोर्टेंट पर्सन होते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में, जिनका काम क्या रहता है, सिर्फ जैसी आपको आज्ञा दी जाए आज्ञा का पालन करिए। You are just suppose to obey the orders of the king. The Maharaja has many minions, और बाकियों के जैसे, बाकी और किंग्स के जैसे ये महाराजा के भी बहुत सारे मिनियंस थे और सर्वेंट्स बोल सकते हो। Most of them fear the Maharaja and obey his orders faithfully. अब उनमें से ज्यादातर जो थे वो ऑर्डर, वो महाराजा से डरते थे। And Maharaja and, uh, and obey his orders faithfully, और उनके डर की वजह से उनके ऑर्डर्स को, उनकी आज्ञाओं का पालन बहुत सिंसियरिटी से, बहुत डिसिप्लिन तरीके से करते थे। They dare not disobey him और कॉन्ट्राडिक्ट हिम। अब उनकी हिम्मत भी नहीं होती थी, वो गलती से सपने में भी ऐसा नहीं सोच सकते थे, उनमें इतने गट्स नहीं थे कि how dare you disobey me, कि वो कैसे गलती से भी उनका डिसओबे करें, उनकी इतनी भी हिम्मत, सोचने की भी हिम्मत नहीं होती थी। और या तो उनकी बातों को काटें, उनकी बातों को कॉन्ट्रास्ट करें, उनकी बातों को रिफ्यूट करें, उनको ओपोज करें, उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि ना तो वो उनको ओपोज करते थे, उनकी बातों के अगेंस्ट जाते थे, और ना ही वो उनकी आज्ञा का पालन नहीं करते, मतलब उनकी आज्ञा का भी पालन करते थे और उनकी बातों से भी agree, yes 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 करते रहते थे, like boss is right, king is right, ऐसा वाला। The Maharaja's displeasure means loss of job और इवन लॉस ऑफ लाइफ।
अब अगर महाराजा का डिसप्लेजर का मतलब ये होता है कि या तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा या तो आपको भी उन टाइगर्स के जैसे गन शॉट कर दिया जाएगा, क्योंकि अब अगर किंग के आप अगेंस्ट जा रहे हो या किंग की ऑर्डर्स का कमांड्स को फुलफिल नहीं कर रहे हो तो that is you have to be fired either from the job और you have to be fired and put to death. तो कुछ भी हो सकता था। Only a few of them are truly sincere towards him. उनमें से बहुत ही हैंडफुल होते थे जो जेन्युइनली एज अ रिस्पेक्ट वो किंग टाइगर को रिस्पेक्ट देते थे या उस किंग को बातों को वो फॉलो करते थे सिंसियरिटी से, from heart. One such person is the chief astrologer. और ऐसे ही उनमें एक पर्सन थे जो कि चीफ एस्ट्रोलॉजर्स थे, जिन्होंने उनको उनके बारे में सही चीज़ को प्रिडिक्ट करा और उनको सही बताया। वो चाहते अगर वो डर की वजह से या थ्रेटिंग की वजह से कुछ इसको मैनिपुलेट कर देते थे, गलत बता दे, बट उन्होंने ऐसा कुछ नहीं करा। जो उनको रियलिटी में समझ में आया, जो उन्होंने देख के जो कैलकुलेशन करी, जो ग्रह नक्षत्र स्टार्स और जो साइंस बोलते हैं, उन्होंने एग्जैक्टली उसको रीड करा और उन्होंने उनके सामने उस चीज़ को प्रेजेंट करा। He is willing to bum his books of astrology, cut off his tuft and crop his hair short if his prediction proves untrue. और उन्होंने तो इस बात का, चीफ एस्ट्रोलॉजर थे, उनको इतने सालों का एक्सपीरियंस भी था, और उन्होंने क्या बोला कि he is willing to bum his books of astrology, कि burn, it is not bum, it is exactly burn. So he is willing to burn his books of astrology. और उन्होंने राजा को बोला कि अगर मेरी भविष्यवाणी गलत हो जाए या अगर मेरी आपको ऐसा लगता है कि बात सच प्रूव ना हो, तो मेरी जितने भी एस्ट्रोलॉजी की बुक है मैं I put them on fire, मैं उनको आग लगा दूंगा और जो मेरा टफ्ट है मैं उसको कटवा दूंगा। लाइक जितने भी पंडित्स होते हैं, जितने भी एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं, वो वो ये ब्राह्मण्स का कल्चर होता है कि वो अपने हेड में पूरे बाल्ड हो जाते हैं, बट ये जो सेंटर पॉइंट होता है उसमें एक सर्कल रखते हैं और एक पोनी टेल जैसी रखते हैं जिसको हम टफ्ट बोलते हैं, एज अ लीगेसी बोल सकते हो और as a tradition, as a religious practice कुछ भी समझ सकते हो। तो उन्होंने बोला जो हमारी पहचान है मैं उसको क्या करूंगा, मेरी हमारी जो एस्ट्रोलॉजी की बुक है, जितनी भी बुक्स मैंने आज तक पढ़ी हैं जिसकी वजह से मैं एस्ट्रोलॉजी कर पाया हूँ, मैं उन सारी बुक्स को I put on put them on fire, आग लगा दूंगा। और इवन जो हमारा जो कल्चर है, जो हमारी पहचान है, मैं उसको भी कट करा दूंगा और मैं अपने बालों को भी बिल्कुल कट करा दूंगा। Crop his hair short if his prediction proves untrue. और ये कब होगा? अगर मेरी कोई कही हुई बात अगर गलत प्रूफ होती है तो मैं ऐसा बिल्कुल कर दूंगा। क्या क्या कर दूंगा? अपनी सारी बुक्स को बर्न कर दूंगा और अपनी चोटी कटा लूंगा और अपने बाल भी छोटे करा लूंगा। किसी जो पंडित सेंट्स लोग होते हैं इनके बाल भी लंबे लंबे होते हैं। और बाकी लोग क्या करते हैं, the others try to keep the Maharaja in good humour. और वो बाकी जो लोग होते हैं वो जो जितने भी जो जेन्युइन नहीं होते, जो डर की वजह से महाराजा को रिस्पेक्ट देते हैं, उनको ओबे करते हैं, तो वो उनको इधर उधर की हँसी मजाक की बातें बताते रहते हैं। बट चीफ एस्ट्रोलॉजर बहुत ही जेन्युइन थे अपनी अप्रोच में और उनको उनका कोई डर नहीं था कि उनको मार देंगे, उनको कुछ बिगाड़ देंगे। उनको जो ट्रू लगा उन्होंने वही बोला और उस पर उन्होंने बेट भी करा, he can challenge on that. Now even the Diwan is no exception. और दीवान भी कोई अलग एग्जाम्पल नहीं था। Many officers lose their jobs when the Maharaja's fury and obstinacy mount higher. The king's bullet misses the hundredth tiger. और ऐसे ऐसे ही एग्जाम्पल में जो और सारे एस्ट्रोलॉजर्स थे उनकी ही कैटेगरी में दीवान भी आता है, जो उनकी डर की वजह से जिसने ये बात नहीं बताई कि जो हंड्रेड टाइगर था जिसको महाराज आपने किल करा था किंग, वो एग्जैक्टली वो मरा नहीं है, वो बस फेंट हुआ था उस गन शॉट के उस बुलेट की आवाज से, बिकॉज वो ओल्ड टाइगर था। बट किसी ने इतनी डेयर नहीं करी बिकॉज वो डर था लोगों को कि किंग उनसे रिवेंज ना लें या, <coughs> या डर की वजह से उनको फायर ना कर दें, उन्हीं को ना गोली मार दे। So even the Diwan is no exception. Many officers lose their job when the Maharaja's fury and obstinacy mount higher. और बहुत सारे ऐसे उनकी प्रजा में ऐसे लोग भी थे, ऑफिसर्स ही क्यों ना हो, they also lose their job. जब महाराजा को बहुत गुस्सा आता था और उनकी जो जिद थी वो और और बढ़ती जाती, उनका जिद बढ़ती गई, उनका गुस्सा तेज होता गया, तो बहुत सारे ऑफिसर्स को भी जॉब से निकाल दिया था उन्होंने। The king's bullet misses the hundred tiger. और फैक्ट ये था कि किंग की जो बुलेट थी उसने हंड्रेड टाइगर को, उससे हंड्रेड टाइगर जो था वो बच बच गया था, मरा नहीं था, जिसकी वजह से कि अब उसको डेथ फिर से क्रिएट हो गया किंग को, क्योंकि हंड्रेड टाइगर का जो ऑब्जेक्टिव था वो फुलफिल नहीं हुआ। बट किसी में इतनी डेयर नहीं थी कि वो किंग को बता सके, बिकॉज ऑफ द फियर की वजह से वो उसको रिस्पेक्ट करते थे। उनको अपनी लाइफ का खतरा था, उनको अपनी जॉब का खतरा था। It faints from the shock and falls as a crumbled heap. वो डर के मारे से गिर जाता है, उसको शॉक लगता है, अरे क्या हो गया एकदम से, तो डर के मारे ऐसे बेहोश हो जाता है और बिल्कुल क्रम्बल, जैसे पेपर को क्रम्बल कर देते ना, इकट्ठा कर देते हैं, बिल्कुल ऐसे इकट्ठा होके वो हीप एक ऐसे ऐसे लगता है कि मिट्टी का ढेर, ऐसे ढेर होके ऐसे गिर जाता है। The hunters realise the truth. और हंटर्स को तो बात पता चल जाती है कि वो जैसे ही जाते हैं, जब किंग वो हंड्रेड टाइगर को बुलेट से मार के आते हैं और वो अपनी सब्जेक्ट्स को ऑर्डर देते हैं कि जाइए जाइए अब उस उसके टाइगर की बॉडी को ले आइए अच्छे से। तो जैसे ही वो हंटर्स रियलाइज़ करते हैं कि यार ये तो मरा नहीं है, इसकी आँखें तो खुली है, तो हमें देख रहा है थोड़ा ऐसे ऐसे करके, then but they decide not to reveal it to the king. King को मत बताना कोई भी, नहीं तो हमें ही मार देंगे। तो they fear that they might lose their job, इसीलिए वो किंग को सच नहीं बताते हैं और एग्जैक्टली किंग को ही थ्रेट क्रिएट हो गया। इन टुडेज पॉलिटिकल ऑर्डर, अब क्वेश्चन में ये भी पूछा गया था कि क्या ये चीजें आज के पॉलिटिकल ऑर्डर में भी अप्लाई होती है। Let's check with that part of the question. So यहाँ पर हमने देखा था, do we find Do we find a similarity in today's political order? क्या आज भी ऐसी चीज़ें हमें लगता है, आज का जो हमारा पॉलिटिकल ऑर्डर है वहाँ पे भी हमें ऐसे लगता है कि लोग डर की वजह से, लोग फियर की वजह से, आ, किंग्स को सही चीज़ें नहीं बताते, चाहे उनका लॉस ही क्यों ना हो। So let's check. In today's political order, subordinates serve their superior bosses as deaf and deaf and dumb. तो ऐसे उनको अप्रोच करते हैं, ऐसे उनकी बातों का ओबे करते हैं जैसे वो गूँगे बहरे हो, ना तो वो बोल सकते हैं ना तो वो सुन सकते हैं, जो बोला सुनते जाएँगे और आगे से कुछ भी नहीं बोलेंगे। तो वो बिहेव करते हैं एज ए डेफ एंड डम, तभी वो सर्वाइव कर पाएँगे, अदरवाइज वो नहीं सर्वाइव कर पाएँगे। Uh, deaf and dumb, uh, deaf and dumb creatures who see only what their masters want them to see. वो सिर्फ वही देखते हैं जो उनके बॉस चाहते हैं कि वो उनको देखें, जैसा उनके बॉस उनको इंस्ट्रक्ट करते हैं। They are just like puppets, जैसा बॉस बोलेंगे वो सब सही, बॉस इज ऑलवेज राइट। तो ये वाला सीन है, आज की लाइफ में भी ऐसा ही होता है। Their self interest and fear of elimination make them faithful servants. और किसकी वजह से अगर वो फेथफुल बनते हैं तो वो बाय इंटरेस्ट या बाय विलिंगनेस नहीं बनते, अपनी मर्जी से अपनी इच्छा से नहीं बनते हैं, वो just by the fear of elimination और उनका सेल्फ इंटरेस्ट, उनकी जो खुद की इच्छा और उनको जो डर रहता है कि हमें निकाल दिया जाएगा जॉब से, हमें जान से मार दिया जाएगा, इन सब की वजह से वो एक बहुत आज्ञाकारी सर्वेंट बन के वहाँ पे सर्वाइव करते हैं, बिकॉज उनको अपनी नौकरी चलानी होती है। So this is very true, even, uh, these cases are applicable in today's life as well. We can witness them very easily in almost all the political, uh, places. Heading with the next question, can you relate instances of game hunting among the rich and the powerful in the present time that illustrate the callousness of human beings towards wildlife? अब ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्या आप ऐसा कोई इंस्टेंस को, अ, कनेक्ट कर सकते हो, रिलेट कर सकते हो गेम हंटिंग का among the rich and the powerful in the present time, कि प्रेजेंट टाइम में जो बहुत ही अमीर लोग होते हैं, जिनके पास बहुत पैसा होता है, बहुत ताकत होती है, जो बहुत पावर्स होती हैं, क्या वो लोग भी गेम हंटिंग ऐसे ही कुछ चीज़ें, अ, करते हैं क्या, जो इलस्ट्रेट करे callousness, wickedness, cruelty of human beings toward wildlife. So let's immediately check with the answer. In our times, हमारे टाइम पे big game hunting has been banned by law as so many species of wildlife have been declared endangered species. और हमारे टाइम में क्या हो गया था, जो, अ, वाइल्ड लाइफ हंटिंग है इसको ऑल टुगेदर बैन कर दिया गया था, जिसका, अ, थोड़ा पुराना एग्जाम्पल आपको पता होगा कि when, uh, Salman Khan, uh, killed a deer, so that जो बैंड था बिकॉज कोई ऐसी स्पीशीज़ हैं which are on the verge of extinction, और अगर आप उनकी हंटिंग करते हो so this is unlawful act, जो कि एक इलीगल अप्रोच है जिसको आप नहीं कर सकते, जिसका कोई बहुत बड़ा फाइन तो होगा ही होगा and you would be put behind the bars. तो ऐसे रूल्स हैं। तो यहीं पे एग्जाम्पल दे रहे हैं, in our times big game hunting Has been banned by law. Law ने ही उसको इलीगल, अनलॉफुल बना दिया है। As so as many species, बहुत सारी ऐसी प्रजातियां हैं वाइल्ड लाइफ में, they have been declared endangered species, वो ख़त्म होने की कगार पर आ गई और अगर बची कुची को भी हम हंट कर देंगे तो वो स्पीशीज़ ही ख़त्म हो जाएंगी, लुप्त हो जाएंगी। सेंचुरीज, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं, नेशनल पार्क्स होते हैं, गेम्स रिजर्व्स होते हैं, they have been established. ये sanctuaries, national parks, wild life sanctuaries और गेमिंग पार्क्स, इनका ये गेम्स रिजर्व, इन सबको क्यों एस्टैब्लिश करा गया? So that we can preserve the wildlife from extinction and maintain the ecological balance in nature. Even then sporadic, uh, even then, uh, sporadic cases of game hunting are reported in newspapers now and then. ये सब के बावजूद इतनी एफर्ट्स करी गई, इतने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई गई, नेशनल पार्क्स को कंस्ट्रक्ट किया गया, गेम रिजर्व्स बनाए गए, सो that लोगों को अवेयरनेस क्रिएट हो, लोगों को जागरूक बनाया जाए कि what is the importance of preserving wildlife. अगर हम अपनी वाइल्ड लाइफ को प्रिजर्व नहीं करेंगे तो कुछ ऐसी स्पीशीज़ हैं जो बिल्कुल इंडेंजर हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी। उनको बचाने के लिए, उनको मेंटेन करने के लिए, क्योंकि ये हमारी इकोलॉजिकल बैलेंस है, जो नेचर का जो बैलेंस है उसको भी मेंटेन करती है। तो हर एक जो लिविंग क्रिएचर है, जो मैमल्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना, उनको सेव करना कितना ज़रूरी है। और even the sporadic cases of game hunting, जो बहुत ही वाइल्ड, जो बहुत ही वियर्ड केसेस है गेम हंटिंग के, वो अब भी रिपोर्ट होते हैं in newspaper every now and then. <coughs> इन सब के बावजूद भी पीपल अभी अलर्ट नहीं है, पीपल कॉशियस नहीं है, और फिर अभी हर आए दिन हमें ऐसी कुछ ना कुछ न्यूज़ देखने को मिलती है न्यूज़पेपर्स में। It is generally noticed that the erstwhile rulers, kings or nawabs or the rich and powerful persons of famous film stars indulge in game hunting. ये जनरली हम लोग न्यूज़पेपर्स में, आर्टिकल्स में पढ़ते या सुनते हैं कि जो erstwhile rulers होते हैं, जो अभी अर्ली टाइम्स के जो रूलर्स हैं, या हम पुराने टाइम की भी बात करें, जो किंग्स हुआ करते थे, नवाब्स हुआ करते थे, अभी तो इतना कॉमन नहीं है बट पहले के टाइम में तो बहुत ही फ्रीक्वेंट होता था। जो बड़े-बड़े लोग थे, जिन बहुत पावरफुल थे, बहुत पैसा था, बहुत फेम थी, बहुत ताकत थी, वो लोग क्या करते थे, चाहे वो फेमस पर्सन हो या फिर वो कोई फिल्म स्टार्स क्यों ना हो, they indulge in game hunting, शौकिया तौर पे जानवरों का शिकार करते थे। The cases against late M A K Pataudi and Salman Khan are still pending, pending. और अभी भी ऐसे केसेस जो इनके अगेंस्ट पटौदी फैमिली में ऐसा बहुत देखने को मिला था, सलमान खान का भी एक केस सामने आया था, वो अभी भी they are pending in courts के कोर्ट्स ने इन केसेस को अभी क्लोज नहीं करा, ये अभी भी केसेस चल रहे हैं।
Poachers and smugglers to destroy wildlife for skin, meat or for various organs of body and escape scot-free. और आज क्या होता है, बहुत सारे ऐसे पोचर्स हैं जो इलीगल काम करते हैं और स्मगलर्स हैं जो, अ, इलीगल तरीके से पैसा बनाते हैं, गलत काम करके, चोरी चकारी करके पैसे को बनाते हैं। तो अभी भी बहुत सारे पोचर्स हैं, स्मगलर्स हैं, they to destroy wild life. वो अभी भी, अ, नेचुरल, अ, जो ने-, नेचर में जो लाइफ है, जो जीव जंतु, जो प्रजातियाँ हैं, जो एनिमल स्पीशीज़ है, वो उनको सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए आज भी उनको हंट करते हैं, उनको किल करते हैं। क्यों? कि हमें उनकी स्किन मिलेगी जिसको बेचेंगे लाखों रुपए मिलेंगे। स्नेक के स्किन, लेदर जिससे बनता है, टाइगर स्किन जिससे, अ, वुलन वेयर्स मिलते हैं, ये बहुत ही एक्सपेंसिव मार्केट में बिकते हैं। तो इसीलिए वो वाइल्ड लाइफ को डिस्ट्रॉय करते हैं उनकी स्किन के लिए, उनके मीट के लिए या वेरियस ऑर्गन्स ऑफ बॉडी के लिए, और एस्केप स्कॉट फ्री, और बिना पकड़े गए वो फरार हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, किसी को पता तक नहीं चलता इन बातों का। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत ही नेगेटिव साइन है, डिस्पाइट इतने एफर्ट से आज भी हो रहा है। So this is very true कि प्रेजेंट टाइम में ऐसा बिल्कुल जस्टिफाइड है that yes, these are the instances of game hunting among the rich and the powerful in the present time that illustrate the callousness of human beings towards wildlife. Heading with the next question, we need a new system for the age of ecology, a system which is embedded in the care of all people and also in the care of the earth and all life upon it. We have to discuss this. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है पहले जल्दी से समझ लेते हैं और फिर आंसर को हम लोग डिस्कस करेंगे। So we need a new system for the age of ecology. हमें एक नया सिस्टम बनाना चाहिए Uh, for the age of ecology के लिए। A system, एक ऐसा system which is embedded in the care of all people, जो पूरे लोगों की देखभाल में ये सिस्टम बनाया जाए, and also in the care of the earth and all life upon it. और किसको मेजर कंसर्न किया जाए? मदर अर्थ को, क्योंकि जिस पे सारी लाइफ एग्जिस्ट करती है। अगर अर्थ ही नहीं होगी ना तो आप होंगे और ना तो हम होंगे। तो that is why यहाँ पे बहुत मेजर इंपॉर्टेंस बताई कि जो हमारी इकोलॉजिकल सिस्टम है, जो नेचर का जो नेचुरल सिस्टम है, उसको प्रिजर्व करना, उसको कंजर्व करना क्यों ज़रूरी है। Let's discuss with the answer now. So modern age, अरे ये एम क्यों हो रहा है, R N, this is modern. Modern age is the age of ecology. जो मॉडर्न एज है, it is the era of ecology. A new consciousness has arisen among human beings. Animals and birds are as much part of nature as human beings. अब यहाँ पे क्या बोला गया, हम बोल रहे हैं जिस एरा में हम जो अभी रह रहे हैं, प्रेजेंट टाइम की बात कर रहे हैं, मॉडर्न एज की बात कर रहे हैं, ये कौन सी एज है? इकोलॉजी। इकोलॉजी को प्रोटेक्ट करना is your prime importance.
ना ये टॉप प्रायोरिटी है हमारी। A new consciousness has arisen among human beings. अब ह्यूमन बींग्स के अंदर एक नई जागरूकता आ गई है, वो लोग जागरूक हो गए हैं। एनिमल्स और birds are as much part of nature as human beings. जीव जंतु जानवर पक्षियों का भी उतना ही इम्पोर्टेंट रोल है, उतना ही इक्वल हक है जितना हम ह्यूमन बींग्स का इस इकोलॉजी में। The destruction or haphazard killing of one species may not only lead to its extinction. अब क्या हो रहा है, हम जो डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं, हम हैपहैज़र्ड अनवांटेड किलिंग कर रहे हैं, बिना सोचे समझे हमें वाइल्ड लाइफ को किल करते जा रहे हैं, इसकी वजह से it would not only lead to extinction of particular species but also जो हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस है वो हमारा डिसबैलेंस हो जाएगा, जिसका लॉस हमें भी बियर करना पड़ेगा। So, uh, the destruction or haphazard killing of one species may not only lead to its extinction, but it will adversely affect the ecological balance. Those animals which serve as food for the li-, wildlife will increase in large number if the beasts of prey are wiped out. अब इससे क्या होगा, देखो मान लीजिए कि हमने किसी ऐ-, ऐसे एनिमल का, अ, हंट, ऐसे एनिमल को विगरसली हंट करिए जा रहे हैं जो दूसरा एनिमल इस पर डिपेंड है, क्योंकि ये उसका फूड है और जिसकी वजह से पूरी फूड साइकिल, फूड चेन जो हमने बचपन में साइंस में बायोलॉजी में पढ़ी थी, तो इसकी वजह से क्या होगा, because ये तो खत्म हो गया, वो खाएँगे क्या, तो वो भी कहीं ना कहीं खत्म होने लग जाएँगे, बिना खाए तो वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि those animals which serve as food for the wild life, जो फूड बनते हैं वाइल्ड लाइफ क्रिएचर्स के लिए, that will increase in large number if the beast of the prey, जो बीस्ट है उसका, वो जो बीस्ट है उस प्रे का, लाइक जो शिकार है उन जंगली खतरनाक जानवरों का, uh, if they are wiped out, अगर उन प्रे को ही हम वाइप आउट कर देंगे तो वो लोग भी कैसे बचेंगे, वो स्पीशीज भी कैसे सरवाइव कर पाएगी। तो पूरी इंटरकनेक्टेड, इंटरडिपेंडेंट और इंटरवोवन चेन है जिसको हमें बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए at whatever cost. Each species, howsoever fierce, deadly, ferocious or poisonous, has its own role in the scheme of things. कोई भी स्पीशीज हो, कितनी डेडली ही क्यों ना हो, कितनी भी खूनखार हो, कितनी भी डरावनी हो, डेडली हो, फेरोशियस हो, पॉइजनस, जहरीली हो, उसका कुछ ना कुछ रोल इम्पोर्टेंट जरूर रहता है इस पूरे इकोलॉजी में और वो हमें ध्यान में रखना चाहिए। Let's read with last part. We must devise a new system, और इसीलिए हमें एक ऐसा नया सिस्टम डिवाइस करना चाहिए। It must focus <coughs> Sorry, which must focus on the care of all living beings on the earth as well as the earth itself. अब एक हमें ऐसा सिस्टम डिवाइस करना चाहिए जो लोगों से बने, लोगों के लिए बने, और ना सिर्फ लोगों के लिए बने बल्कि हर एक लिविंग क्रिएचर को सक्सेसफुली सपोर्ट और प्रमोट कर पाए। तो हर एक सक्सेसफुली क्रिएचर मतलब कोई भी बर्ड, एनिमल, ट्री, प्लांट, कोई भी वो चीज़ हो। सो और सबसे इंपॉर्टेंट हमें मदर अर्थ को कंसर्न में रखना चाहिए। So it must focus on the care of all living beings on the earth as well as the earth itself and all life, vegetative or animal living on it. Steps have to be taken to preserve ecological balance in nature and prevent environmental pollution. हमें सारे वो इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, सारे वो मेजर्स को चेक करना चाहिए जिसकी वजह से क्या हो, इकोलॉजिकल बैलेंस को, जो इकोलॉजी का जो बैलेंस है वो मेंटेन रहे, डिसबैलेंस ना हो, और जिनकी वजह से क्या हो, और जिन ये किसकी वजह से ज़्यादा हो रहा है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन की वजह से। तो हमें कम से कम पोल्यूशन करना चाहिए और इकोलॉजी को बैलेंस करने में सारे इनिशिएटिव्स करने चाहिए। Unpolluted air, water and food can make all living beings healthy and enable them to, uh, to longer lives. और इसकी वजह से क्या होगा, जितने भी हम क्लीन एयर देंगे उनको ब्रीथ करने के लिए, क्लीन फूड देंगे टू ईट करने के लिए, क्लीन एनवायरनमेंट, एक हेल्दी एनवायरनमेंट देंगे, जिससे वो सिर्फ अ, अच्छे से वो सर्वाइव नहीं करेंगे बल्कि वो बहुत अच्छे से प्रॉस्पर और फ्लरिश भी कर सकेंगे। और finally earth would be a beautiful place to survive in. So that's all about the discussion of all the question answers which are given at the end of your chapter. So here we end with the video with the discussion of the question answers. Before leaving, the mascot wants to convey something. और वो इतनी दूर से भाग के क्या बोलने आए हैं? Please do like, share and subscribe the channel. Thank you very much for watching it.